मेरे साथ physics लाइब पढ़ोगे तो आज वाँ मेरी plus classes में जो होती है daily, live, unacademy, apple, link is in the description, follow me और ये चल रही है need previous question series जिसमें हम एक single video में पिछले 33 years में need में जितने भी सवाल आए है ray optics या geometrical optics जिसको बोला जाता है सारे के सारे questions इसी single video में solve कर लेंगा आप देखोंगे बहुत सारे questions रिपीट होते हैं जिन लोगों ने अभी तक meet के लिए कुछ रूपढ़ाई नहीं करिए ray optics के आप ये practice problems देखें आपको बता चलेगा किस तरीके सवाल पूछे आते हैं जो लोग मुझे नहीं जानते हैं मेरा नाम विक्रान किरार है मैंने IT करणकर से mechanical engineering करी है और अब इस वीडियो को शिरू करते हैं आप बेशोड़ाई सबसे पहले सबसे काम के बात colorful notes की PDF और सारे वीडियो की प्लेलिस के लिए आपको आजाना bit.ly slash physics सेंगे में आपर सारी चीज़े मिल जाएंगी telegram link मिल जाएगा और सारी profile मिल जाएंगी और मेरे plus courses के link पर यहाँ पर आपको मल जाएंगे बदले में आपको क्या करना, आपको सिर्फ वीडियो को शेर कर देना, शेर करोगे, तो hashtag फिजित, endgame लगा देना, साथ में, add विक्रांत करा, मुझे आप टैग कर सकते हो, मुझे follow कर सकते हो, कहां कहां follow करोगे, unacademy पर ये, मुझे follow कर सकते हो, उसके लिए आपको पहले unacademy learning app को download करना पड़ेगा, जो कि iPhone पे भी अवेलेबल है, और Android पे भी अवेलेबल है, आपको download करके अपना पहले free account बनाओ, absolutely free account बनाओगे, तो इस तरीके से बना लेना, उसके बाद बढ़ पाएंगे, अभी क्या अभी follow कर लो, अच्छा follow करने के बाद, आपको इस तरीके से मेरी existing classes भी दिखाए देंगी, किसी भी class को आप देख सकते हो, किसी भी class को देखने के लिए आपको पहले अपना free plan unlock करना पड़ेगा, again, it is absolutely free, free plan unlock करने के लिए आपको मेरा invite code करना है, V-I-K-R-A-N-T, तो इस तरीके साब का unlock हो जागा plan, इस तरीके साब मेरी existing classes को देख सकते हो, जो भी live classes होंगी, उसमें आपा सकते हो, यहाँ पर interactive digital board होता है, जिसमें बहुत ही कम data consume होता है, ऐसे नहीं YouTube की तरफ पूरा का पूरा data एक साथ आपका चूस लिए जाए structured courses and batches हर महीने, हर हफते launch होते रहते हैं, तो आप साल के किसी भी समय में चल रहे हो, आप हमेशे प्लस subscription ले सकते हो, आप अपने doubts सूच पाऊगी, क्योंकि plus courses में हर चौथी class dedicated doubt sessions होते हैं, तो आपके doubts निकलते आ रहे हैं, pile up होते जा रहे हैं, फर आप बोलोगे, ओ-ओ-ओ अचानक से क्या होगे, बहुत सारे test और quiz भी वहाँ पर होते हैं, क्योंकि सिर्फ पढ़ना काफी नहीं है, हमें check करना पड़ेगा, हम competition में कहां stand करते हैं, हमें concepts हो समझ में आ रहे हैं, लेकिन क्या exam temperament हमारे develop हो पा रहे है, exam की situation में, pressure में क्या हम questions solve भी कर पाते हैं, सही सम साथ में है एक iconic subscription, इसमें plus subscription वाले सारे के सारे benefits हैं, लेकिन साथ में आधा एक study planner और personal coach, ये mentorship program है, जिसमें आपको one-on-one mentorship में दोती है, और life में आप कहां पहुंचे बहुत सारे डिपेंड करता था, आपको सही समय पर सही guidance मिली है, क्या, अगर आपको सही समय पर सही guidance मिल ज प्रोग्राम के लिए साइन अप कर सकते हो आइकॉनिक सब्स्रिप्शन ले करके लेकर लेकिन यह सब्स्रिप्शन लेने कैसे हैं तो अनकाडमी एप में ही आप दो साल का या फिर एक साल का सब्स्रिप्शन ले सकते हो या चाहो तो आप 18 महीने का या 6 महीने का दिया उनके लिए फिर से बता देता हूं यूज माइकोड विक्रांत और अब वीडियो को शुरू करते हैं हमारा पहला टॉपिक है प्लेइन मिरर में आ जाता है हमारा एंगल ओफ लॉस ऑफ रिफ्लेक्शन देख लेते पहले लॉस ऑफ रिफ्लेक्शन के हिसाब से हमारा ए इमेज बनाने है मालो यह एक प्लेइन मिरर है और यहां पर ऑब्जेक्ट है तो इसकी इमेज कैसे बनाओगे यहां से आपको पर्पेंडिकुलर ड्रॉप कर देना है मिरर के उपर और जितनी यह लेंथ है उतनी ही दूरी पर आपकी इमेज बन जाएगी एक्स इस इक्वल में अगर हमारे पास यहां पर इमेज बन रहauptये देखो यह पर इस तरीके से रही थी मान लो कहीनित नहीं इसने बर रहो आपक्ःट करने लगोगा इसको मिरर को अगर मैं हमारी ठना एंगल घूम करते हैं यह भी काफी important चीज़ है इस पर बहुत साई सवाल बहुत साई तो नहीं एकाट सवाल तो आया है लेकिन important चीज़ हमारी जो भी height होती है मानलो हमारी height है तो mirror का टुकड़ा कितना सा भी हो image तो पूरी की पूरी ही बनती है लेकिन क्या मैं उस image को देख पाता हूं क्योंकि मानलो यहां पर जो point है वहां से जो रे मेरी आँखों की तरफ आ रही होगी वह आ नहीं पाएगी क्योंकि यहां पर mirror का piece है ही नहीं एक्जिस्ट ही नहीं कर रहा है तो हमाँ पास mirror की minimum length आ जाती है minimum length होगी तभी मैं अपनी पूरी body सर से लेकर पाऊं तक देख पाऊंगा तो वह length कितनी होगी यहां पर देखो हमाँ पास similar triangle का बनता है यह वाला जो triangle है और यह बड़ा वाला जो ट्राइंगल यह दोनों similar triangle होता है क्योंकि यह दोनों distance अगर बराबर है अगर यह height एज थी तो हमें mirror की minimum height जो चाहिए रहेगी वह जाती है edge by 2 बहुत ही simple सा था हम और एक चीज़ देखते है कि mirror से object का जो भी distance है और image का distance है उन्दुरों का magnitude हमेशा बराबर होता है इसी concept का use करके हम velocity define कर सकते है कि velocity of image with respect to mirror is equal to minus velocity of object with respect to mirror अच्छे माइनस क्यों लगा है देखो अगर हमारी object इस तरफ आ रहे है तो image उल्टे direction में आ रहे होगी और इसी को लिखने का और एक तरीका है relative velocity का formula लगा तो कि मानलो mirror भी move कर रहा है इस दिशा में या इस दिशा में यहाँ पर v i by m image की velocity with respect to mirror उसको हम क्या लेख सकते है v i minus v m इसी तरीके से v o minus v m हो जाएगा यहाँ पर minus पर यह वाली चीज इस तरफ चलिए आगी तो हमाँ पास formula बन जाता है velocity of image is equal to two times velocity of mirror minus velocity of object अब देखते हैं plane mirror से बेस के सवाल हमारे neat में अभी तक पूछेगा है सारे के सारे सारे से वीडियो में स्वाल कर लेंगे पहला सवाल a beam of light from a source l is incident normally on a plane mirror fixed at a certain distance x from the source okay the beam is reflected back as a spot on a scale placed just above the source i when the mirror is rotated through a small angle theta the spot of light is found to move through a distance y on the scale the angle theta is given by बहुत अच्छा question है pause करो solve करने की कोशिश करो question को solve करते हैं सबसे पहले तो हमाँ पास देखो इसका diagram मनाते हैं हमाँ पास beam of light from source l is incident normally on a plane mirror fixed at a certain distance x from the source तो हमाँ पास मान लो यहां पर था source source value l है यहां से x distance पर हमारे पास यहां से आ जाओ इस दिशा में x distance पर एक plane mirror है हमने यहां पर plane mirror इस तरीके से लगा दिया उस पर normally वह आ रही है इस तरीके से रहे ऐसे गई होगी और normal आ रही है तो वह वापिस इधर ही retrace हो गई होगी यहां पर हमाँ पास वह spot बन गया होगा उसको हमने थोड़ा सा उपर बना दिया है ताकि हमें difference दिखे नहीं तो actually तो बना होगा same point पर हमने क्या बोला जा रहा है when the mirror is rotated through a small angle theta इसको हमने इस तरफ rotate कर दिया है theta angle से अब हमें पता है formula के हिसाप से हमें पता है कि अगर हमने इसको theta से rotate किया है तो reflected ray 2 theta से rotate कर जाएगी यहां पर जो हमारा पास rotation होगा वह होगा 2 theta अब reflected ray को क्या हम बना सकते हैं यहां पर इस तरीके से मान लो यह हमारी reflected ray है after theta degree उसको घुमाने के बाद तो यह वाला angle हमारा पास है 2 theta हम से पूछा गया है when the mirror is rotated the spot of light is found to move through a distance y on the scale हमारे पास यह थोड़ा उपर आ गया होगा और यह चोटी सी लेंथ उपर आया है यह है हमारी वाई तो हमसे पूछा है था angle theta is given by क्या करें यहां पर यहां पर क्या मैं चीज लिख सकता हूं इस जगह पर tan theta इस triangle को देखो इसमें इस वाले angle को मैं लिख सकता हूं tan 2 theta उसकी value हो जाएगी y divided by x बहुत ही simple है tan 2 theta is equal to y divided by x अब बोला गया कि एक small angle theta था था तो small angle के लिए हम कौन सा approximation use करते हैं कि theta is equal to sine theta is equal to tan theta यह जो tan के अंदर जो चीज लिख हो है उसको आप as it is बाहर ला सकते हो अगर यह चीज़े value हमारी radian में है तो तो हो का radian में 2 theta is equal to y upon x यहां से theta की value हो जाती है y upon 2x option number d is the correct answer next question पर चलते है a person is six feet tall मेरे बराबर कही है how tall must a vertical mirror be if he is able to see his entire length बहुत ही simple question है हमने अभी देखा था कि अगर हमारे पास इंसान की height होती है h उसकी जो image बनेगी उसकी भी height होगी h लेकिन इसकी आखों तक इसके सर से भी अगर इस तरीके से ray आनी है और इसके pair से भी इस तरीके से ray आनी है तो यहां पर हमें जो बीचों बीच में mirror लगा होगा इस mirror की जो length होती है वो हो जाती है h by 2 जिसकी value हमारे case में जाएगा 6 feet का half कित्त हो जाता है 3 feet हमार option number a is the correct answer से बहुत ही आसान सवाल था अगला सवाल देखते है रे optics is valid वेन characteristics dimensions are of the same order as the wavelength of light यह यह ना next chapter question है वैसे वहां पर हम पढ़ेंगे यह सब क्या होता है much smaller than the wavelength of the light यह तो नहीं होता है of the order of 1 mm यह भी नहीं है much larger than the wavelength of light actually हमार option number d यहां पर correct होता है अगर wavelength के order के हो जाते हैं तो वहां पर हमाँ पास diffraction और interference यह सारे phenomena होने लग जाते हैं वह सब चीज़ें हमें नहीं करनी है और wavelength कुछ भी हो सकती है ठीक है electron को use कर लोगा तो उसकी wavelength बहुत ही छुटी हो जाती है लेकिन वहां पर भी रे optics valid हो जाती है तो अलग अलग जिगह पर हम अलग अलग तरह की रेस का use कर लेते हैं इसका answer हो जाएगा दी इस topic से इतनी सवाल थे अब हम चलते हैं next topic mirrors at an angle mirrors को हमने दो mirror को लगा दिया है अंगल पर अब देखो यहां पर क्या होता है हमारे पास मानलों यह mirror है इन दोनों के बीच में एंगल है थीटा अब यहां पर कोई रे इस तरीके से आएगी पहले होगा उसका reflection number one फिर होगा उसका reflection number two और इस तरीके से वह बाहर निकल जाएगी अगर हमने इस रे को ऐसे लाएगा होता है ऐसे incident होती तो में भी ऐसे जाती फिर हमारे पास तीसरा reflection भी हो सकता था कुछ भी हो सकता था लेकिन इतने complicated सवाल नीट में नहीं पूछा आता है तो टेंशल नहीं कि हमें जरूरत नहीं है यहां पर formula क्या है यहां भी हमसे पूछा गया जाता है हमसे पूछा आता है कि रे आ तो इस बोला जाएगा यहां से यहां तक अगर हम counter clockwise नाप रहे हैं या फिर हम यहां से यहां तक भी बोल सकते हैं अगर हम clockwise नापना चाहते हैं क्या हमारे पास इसका कोई formula है देखो यहां पर इसका incident angle आप कुछ भी बनाओ अगर हमारे पास दो reflection होते हो और यह निकल जाती है बाह clockwise यह counter clockwise कैसे पता करोगे बहुत ही interesting सवाल यहां पर देखो हमाया पास पहला reflection हुआ है यह है mirror इसको मैं बोल देता हूं M1 यह है हमारा mirror M2 कैसे पता किया क्योंकि रे पहले आके इस पर टकराई थी इसलिए हो जाता है M1 और यह हो जाएगा M2 सब को समझा अब यहां पर जो theta theta को मैं ना पूंगा वो मैं ना पूंगा M1 से लेकर M2 ठीक है theta को हम M1 से M2 तक मानेंगे first से second तक तो यह theta किस direction में आ रहा है counter clockwise अगर theta counter clockwise है तो हमारे deviation भी होगा counter clockwise यहां पर देखो deviation भी है counter clockwise direction में इसी तरीके से घूमा है correct इस तरीके से हम delta find करते हैं बहुत ही interesting formula है दूसरे तरीके के question जो इसमें आते हैं कि हमारे पास इस तरीके से दो mirrors को रख दे आता है किसी angle पर theta बीच में रख दे जाएगा यहां पर कोई object हमसे बुझाएगा इसकी images कित्ती बनेगी देखो यह वाला mirror इसकी यहां पर exactly यहां पर इससे इतनी ही दूरी पर एक image इस तरीके से ब object है 1,2,3,4,5,6 ऐसे कितनी images बन रही है हमसे सवाल पूछा जा सकता है images ऐसे infinite नहीं बनती है जब तक इसकी जो image बनी है इस वाले mirror में वो इस mirror के इस तरफ है यहां कहीं पर है तब तक इसमें इसकी image बनेगी तो एक fixed number of images बनती है उसको calculate कैसे करना है इसका बहुत ही straight forward formula है और derivation में हमें जाने की ज़रूत नहीं है मालो हमाँ पास यह value थी theta तो सबसे पहले हम n calculate करते है n की value होती है 360 divided by theta अब हमाँ पास n की बहुत सारी values आ सकते हैं उसके कुछ cases होते है पहली चीज़ अगर n हमारा even number आ जाता है जैसे कि 2,4,6,8,10 तो हमाँ पास सीदे सीदे n-1 images बनती है लेकिन हो सकता है n की value odd आ जाए उस case में क्या होगा उस case में हमाँ पास सोचना पड़ेगा क्या हमारी object symmetric तरीके से रखी गई है यह asymmetric तरीके से रखी गई तो देखो यह एक mirror के पास से लेकिन दूसरे mirror से बहुत ज्यादा दूर है इससे होता कि इधर जब image बनती है तो वो दो images आपस में coincide नहीं काती है इसलिए यहां पर एक image ज्यादा बन जाती है symmetric के case में हमाँ पास image बन रही थी n-1 even के case में हमाँ पास images बन रही थी n-1 सिर् अगर हमारे पास odd asymmetric है तो n images बनेंगी नहीं तो n-1 images बनेंगी हमको बस यह चीज़ यार रख लेनी है इसी के साथ questions solve करना शुरू करते हैं पहला सवाल आपकी screen पर star mark question है बहुत अच्छा question है two plane mirrors are inclined at 70 degree array incident on one mirror at angle theta after reflection falls on the second mirror and is reflected from there parallel to the first mirror the value of theta is बहुत ही अच्छा सवाल है इसको हम दो तरीके से solve करेंगे वीडियो को pause करो पहले आप solve करने की कोशिश करो question को solve करते हैं सबसे पहले तो हमें two plane mirrors बनाने पहला mirror मैंने इधर बना दिया यह दूसरा mirror मैंने यहां पर बना दिया इस तरीके से और जब भी आप diagram बनाओ ray optics में diagram सही तरीके से बनाना बहुत ज़रूर है अगर मैं यही पर angle बना दिता है इस तरीके से तो यह angle मुझे पता यह 70 तो नहीं है यह कुछ 30 डिग्री जैसा angle है तो थोड़ा अंदाजा लगाओ exactly हमें पता है 90 डिग्री यहां होता है 90 से थोड़ा कम होगा कितना कम होगा इस तरीके से हमने diagram बना लिया यह है हमारा 70 डिग्री यहां पर एक ray incident होती है पहले तो इदर आएगी फिर इदर जाएगी लेकिन reflection के बाद वो parallel हो जाती है तो मैं काम करता हूँ पहले मैं reflected ray बना देता हूँ इस तरीके से यह गई अच्छे यह reflected ray है तो हमारे पास यहां पर normal कितना होगा यहां पर यह ओल्राइट क् मुझे देख के बता सकता है यहां पर यह वाला angle कितना होना चाहिए क्या कोई मुझे बता सकता है देखो यह angle है 70 डिग्री यह angle है 90 डिग्री तो क्या हमें पता चल जाता है यह वाला angle कितना होगा इसकी value अगर मैं लिखूं if this angle is 5 यह वाला angle है 90 डिग्री तो 5 plus 90 plus 70 is equal to 180 ड हमारे पास 5 की value किती हो जाती है 5 is equal to 20 degree अब हमें पता है ये था हमारा angle reflection का तो यहाँ पर incident angle भी 5 होगा जिसकी value आ जाती है 20 degree यहाँ से कहीं साही होगी यह भी हो जाएगा हमारा 5 is equal to 20 degree अगर हमारे पास ये angle 20 degree है तो क्या कोई मुझे ये वाला angle बता सकता है ये वाला angle कितना हो देखो ये total angle ये था 90 degree ये वाला angle अगर हमारा है 20 degree तो ये बचा हुआ ये वाला angle भी हो जाता है 70 degree अगर मैं इस angle को बोल देता हूँ X is equal to 90 minus 20 याने की 70 degree अब देखो ये 70 degree है ये 70 degree है तो क्या मुझे ये वाला angle पता से लजाकता है इस angle को मैं बोल देता हूँ This is Y तो यहाँ पर मैं लिख सकता हूँ X plus 70 plus Y is equal to देखो ये एक triangle है triangle के तीनों अंदर वाले angle का sum कितना होता है वो हो जाता है हमारा 180 degree तो Y की value हो जाएगी 180 minus 140 which is equal to कितना हो गया 40 degree अब यहाँ पर बनाईए normal ठीक है इस तरीके से जो हमारी ray आई होगी वो इस तरीके से आई होगी ये वाला angle और ये वाला angle देखो incident angle तो ये था ना तो ये ही था हमारा theta तो ये ही था this was a incident ray अगर ये angle है 40 degree तो ये वाला angle कितना हो जाता है अपने आप 90 minus 40 यानि की 50 यहाँ से हमारा पास theta की value हो जाती है 50 degree क्या हो जाएकर theta is equal to 90 minus 40 is equal to 50 degree option number A is the correct answer सबको समझ मैं है अब इससे हम solve करेंगे दूसरे तरीके से दूसरा तरीका कौन सा हमाया पास एक formula है हमाया पास formula क्या है हमाया पास total deviation की value होती है two times theta ओके तो यहाँ पर पहली बात तो हमारा theta कितना है theta की value देखो यानि कि इन दोनों के बीचे में sorry यह वाला theta या theta इस angle को बोलते है जो mirrors के बीच में होता है ठीक है हमारा यह जो formula है इसमें हमारे लिए जो theta होता है वह हो जाता है 70 degree उसको clockwise बोलेंगे की counter clockwise बोलेंगे mirror number one यह था mirror number two यह था तो हम one से two तक इस तरीके से theta को ना पर है counter clockwise तो यहाँ पर जो deviation आने वाला वो counter clockwise आना है ओके तो delta की value कित्ती हो जाती है two into 70 which is equal to 140 degree counter clockwise यह deviation है कौन सा deviation अब उसको देखना जरूरी है देखो यहाँ से पहले तो ऐसे आ रहे थी अब किदर जा रही है इदर जा रही है आ इधर रही थी जा इधर रही है deviation कितना हुआ यहाँ से यहाँ तक यह है हमारा deviation समचे सब तो हम इसको बोल देंगे this is deviation delta और हमें पता है इसकी value 140 counter clockwise आ चुकी है अगर यह 140 है तो हम यहाँ से सीधे सीधे देख सकते हैं कि अगर इन दोनों को parallel होना है यह 140 है तो इसकी value होनी पड़ेगे 40 degree तभी तो यह 140 plus 40 मिल करके 180 हो जाएगा correct तभी parallel होगे condition तो अब आईगे इसको मैं बोल देता हूँ angle z तो मैं पता है delta plus z is equal to 180 degree तो यहाँ से z की value कित्ती आ जाती है 180 minus 140 which is equal to 40 degree और इसी से आ जाता हमाँ पास theta is equal to यहाँ पर यह 90 degree था total अगर यह वाला हमारा 40 है तो इसकी value हो जाती है 90 minus 40 यानि कि 50 degree 90 minus z which is equal to 50 degree again option number a is the correct answer बहुत ही अच्छा सवाल था इसलिए इसको star mark किया है जिसको नहीं समझ मैं है प्लीज वीडियो पॉस करो दुबारा solve करने की कोशिश करो हम चलते हैं next question पर if two mirrors are kept inclined at 60 degree to each other and a body is placed at the middle then total number of images formed as formula based question है वीडियो को पॉस करो solve करो हमारे पास दो mirror है दो mirror के बीच का angle है theta की value कितनी है 60 degree सबसे पहले तो हम formula के साब से n पता करते है n की value होती है 360 divided by theta जिसकी value होती है 360 divided by 60 यानि की 6 तो हमें क्या चीज पता है हमारे पास अगर odd and asymmetric उस case में हमारे पास images कितनी बनती है n else यानि की अगर ऐसा case नहीं है तो हमारे इमेज बनती है n minus 1 तो हमारे पास तो यह number odd आया है यह number ही even आ गया है तो हमारे पास यह वाला answer हो जाएगा यानि की n minus 1 images equal to 6 minus 1 is equal to 5 images बनने वाली होगी option B is the correct answer और plain mirror से बस इतनी सवाल पूछे गए हैं हम चलते हैं next topic पे spherical mirrors spherical mirrors में आ जाते हैं हमारे पास सबसे पहले तो formula देखो spherical mirrors और spherical lenses के formula काफी similar हैं बस plus minus काई थोड़ा थोड़ा अंतर हो जाता है mirrors की case में 1 by V plus 1 by U is equal to 1 by F होता है lens में जगे minus होता है हमारे पास इसी formula को simplify करोगे तो direct अगर हम से V पहले पाद तो U होता है mirror से object का distance V होता है mirror से image का distance F होता है focal length हमारे पास V की value होती है UF upon U minus F बहुत simple याद कर लो mirror की case में हमारी जो focal lens होती है वो C by 2 होती है हमाया जो curvature होता है अगर ये हमारे पास इस तरीके से पूरा का पूरा sphere होता तो इसका कही ना कहीं तो हमारे पास center होता ये हमारे पास radius R होता और इसी का half यानि यहां पर हमारे पास focus point होता है ये फिर हमारी focal length बन जाती है मिरर की case में जो पार डिफाइंड होती है वो डाय अप्टर में आती है उसके उनिट में हम क्या लगाते हैं डी लिखते है इस तरीके से उसकी वैलियू होती है देखो 1 by F लेकिन उसमें लगा दिया जाता है ठीक कि यानि की वैलियू होती है माइनस वी बाइउ और हमारे पास हाइट ओफ इमेज आ जाती है magnification m times height of object अब यहाँ पर यह जितनी भी values हैं सबको हमें sign convention के साथ रखना होता है sign convention क्या है बहुत ही simple है अगर पता नहीं होगा तो यह कुछ काम नहीं आएगा लेकिन पता होना ज़रूरी है देखो सबसे पहली चीज जो mirror का pole होता है उसको हम मान लेते हैं 0 या origin आप उसको अब origin है तो इधर की तरफ plus होगा तो इधर minus हो जाएगा अगर इधर plus होगा तो इधर minus हो जाएगा अब यहीं नहीं पता चलता है कि plus किस तरफ लेना होता तो देखो उपर की तरफ हम हमेशा positive लेते हैं जा करके- वान लो कहीं इस तरफ इमेजिस बनाती है तो हम क्या करेंगे रे मूब कर रही है कि इस तरफ और ऐस तरफ नशिएंद गूमा करे इस case में उपर वाला तो अभी भी positive होगा नीचे वाला अभी भी negative होगा लेकिन अब incident ray मानलो मैंने यहाँ पर कोई object है तो incident ray अब इस दिशा में जा रही है जिस दिशा में incident ray जाती है वो होता है positive और फिर दूसरा वाला अपने आप negative हो जाता है यह sign convention का ध्यान रखना बहुत जादा ज़रूरी है वैसे 90% से जादा cases में हम इसी तरीके से solve करते हैं तो confusion उतना होता नहीं है जही advanced level वगेरा में वहाँ पर ऐसे questions घुमाया जा सकते है नीट में हमें उतना जादा confused होने की ज़रूरत नहीं है questions को solve करना शुरू करते हैं और by the M is the magnification produced by mirror PQRS है यहाँ पर ABCD है M is equal to minus 2 इसको समझने की कोशिश करो अगर हमें M यानि की magnification की value minus 2 है इसका मतलब क्या है पहली बात तो minus है यानि की inverted image बनी होगी हाना 2 है का मतलब क्या हुआ यह दो गुना बड़ी बनी होगी इसका magnitude twice होगा यहाँ पर हमाँ पास M की value minus 1 by 2 2 है तो again image inverted बनी होगी और यहाँ पर उसका जो height होगी है वो half हो चुकी होगी initial जो भी height तो इसकी half हो चुकी होगी यहाँ पर M की value plus 2 है यहाँ पर M की value plus half है plus half का मतलब positive side में ही image बनी है inverted नहीं है लेकिन छोटी बनी है छोटी image को हम क्या बोलते है diminished यहाँ पर बड़ी बनी ह है उसको हम क्या बोलते है enlarged तो हमाँ पास mirror की कुछ properties होती है okay answer देखते है हम P case में M की value आ रही है minus 2 यह वाला case कौन सा होता है क्या किसी को पता है हमाँ पास M is equal to minus 2 हमाँ पास concave mirror होता है उस time पे और real image बनती है इसका हमाँ पास इस तरीके से ray diagram होता है इस सारे के सारे आप मैं यहाँ पर बना नहीं सकता लेकिन M की value minus 2 है यहाँ पर कहीं हमारी object रही होगी यहाँ से एक parallel रही होगी इस तरीके से निकली होगी दूसरी वाली ऐसे कहीं आई होगी हमाँ पास finally यहाँ पर image बनी होगी और इसकी length देखो length double हो चुकी है इसलिए व concave mirror है concave यह होते हैं जिनमें cave जैसी बनी होती है cave का मतलब गुफा होती है किसी पहाड में आप देखो गुफा होती है यह concave है convex हमारा दूसरी साइड़ वाला होता है इस तरीके से तो पी का answer आजाता है B & C पी के लिए B & C है पी के लिए यहाँ पर A & C है पी के लिए A & D है पी के लिए C & D है तो हमें एक analysis से ही पता चलिए है कि हमारा option number A करेक्ट आने वाला है तो अब हमें बाकी देखने की ज़रूरत नहीं है आपका मंद करें तो आप देख सकते हो हम चलते हैं अगले question पर वैसे अच्छे options है नहीं तो हमें सारे के सारे चेक करवाते है अगर यह वाला option नीचे होता है तो हमें सारे चेक करकर करके reject करने पड़ते हैं अभी हमें पता है सिर्फ one single answer करेक्ट है तो हम A mark करके आगे बढ़ सकते हैं चलो आगे चलते हैं A rod of length 10 cm lies along the principal axis of a concave mirror of focal length 10 cm in such a way that its end closer to the pole is 20 cm away from the mirror the length of the image is बहुत ही अच्छा सवाल है पहले इसका हम diagram बनाते हैं फिर आप pause करके solve करने की कोशिश करना हमारे पास यहां पर हम बना देते हैं concave mirror इस तरीके से इसका एक principal axis बनाओ यह बन गया हमारा principal axis इसका कहीं पर हमारे पास होगा focal F और यहां पर हमारे पास ही focal length कितनी है 10 cm तो हमारे पास यह वाला distance आ जाता है 10 यह वाला distance भी आ जाता है 10 ओके हमारे पास object की length भी है 10 cm और वो रखी कहां पर है कि उसका जो closer to pole है pole कहां होता है यहां पर होता हमारे पास pole अब rod है तो rod के दो ends होते है उसको पहली बात तो इस axis पर रखा गया और इस तरीके से रखा है कि उसका वो end जो की pole के close है वो यहां से actually 20 cm की दूरी पर है तो हमारे पास यहां पर इस तरीके से rod रखी हुए अब मैं इसको थोड़ा बना रहा हूं यह हमारी rod है इस rod को क्या हम कुछ नाम दे दें यहां पर हमारे पास इसको मैं नाम देता हूं point को बोल देता हूं A इस point को मैं बोल देता हूं B अब देखो इस B की कहीं पर image बनेगी इस A की कहीं पर image बनेगी और हमें बताना है कि वो length कितनी लंबी होने वाल बी है हमारा इस सी के उपर तो मैं पता है इसकी जो इमेज बनेगी वो भी यहीं बन जाएगी नहीं तो हम फॉर्मला लगा के भी देख सकते हैं लेकिन ज़रूरत नहीं है जब भी हमाया पास ऑब्जेक्ट इंफिनिटी पर होती है तो इमेज बनती है फोकल लेंग पर अगर फिर इंफिनिटी पर होते हो इन फिनिटी पर तो f बनती है फिर इंफिनिटी से मैं पास आता जाता हूं यहां तक आता हूं तो इमेज यहां से यहां तक move करते हैं तो हमारी actually image यहाँ कहीं पर होगी जो एक ही image जिसे मैं A- बोल सकता हूँ वो यहाँ कहीं पर रहने वाली है उसको solve करना शुरू करते हैं पहली बात तो हमारी यह length कितनी है यह length देखो हमारी जो rod है उसकी भी length है 10 cm क्या मैं बोल सकता हूँ हमारी जो object का distance है U उसकी value कितनी आ जाएगी 30 cm लेकिन sign convention का ध्यान रखो यहाँ से raise इधर जाती है फिर इस तरफ आती है जिस दिशा में incident रहती है वो होती है हमारा positive direction A का distance यहाँ से है 30 cm लेकिन negative direction हो गया क्योंकि positive direction इधर होता है हम नापेंगे poles है तो U की value हो जाएगी minus 30 cm focal length कितनी है minus 10 cm minus क्यों लगा है क्योंकि यहाँ पर से इस दिशा में हमारा focal point है सीदे सीदे हमें formula लगाता है V is equal to UF upon U minus F U की value है minus 30 F की value है minus 10 divided by U की value है minus 30 minus minus का 10 यहाँ से उपर हो जाता है हमारा पास 300 नीचे हो जाता है minus 30 plus 10 यानि की minus 20 answer जाता है minus 15 cm minus 15 cm का मतलब क्या होँ pole से negative side में आ जाओ 15 cm की दूरी पर तो हमारे पास यह answer आ गया this is 15 cm और हमारे देखो A से B तक object थी तो हमारी image भी A' से B' तक इस तरफ बनी होगी हमारे पास यह आ जाती है image अगर यह length ही total 20 cm यह है 15 cm तो हमारी length कितनी आ जाती है length of the image is 5 cm बहुत आसानी सर्म करता है थोड़ा लंबा मैंने इसको solve कर सकते हो और एक चीज़ देखो यहां पर हमारे पास mirror की तरफ कौन सा point था B लेकिन image में B mirror से away है तो वह इस direction में भी इंवर्टेट सी इमेज बन रहे है तो लेंस सॉरी मिरर पर इतना ही question है जो purely mirror के है लेंस के साथ कमाइन हो क्यों और भी questions आते हैं जिसको हम lenses के साथ कम cover करेंगे अभी हम चलते हैं अगले topic पर reflection reflection हमने पढ़ लिया बारी है reflection की हमारे पास होता है refractive index किसी भी medium का जैसे glass हो सकता है water हो सकता है और diamond हो सकता है refractive index की value होती है speed of light in vacuum divided by speed of light in that particular medium उस medium में कितनी speed आ रहे है इसकी value हमेशा 1 से बड़ी होगी क्योंकि speed of light हमेशा किसी भी medium से जादा होती है तो इसलिए इसकी value हमेशा 1 से बड़ी या 1 के पराबर आ सकती है एर के लिए हम उसको 1 के पराबर मान लेते हैं जब भी light एक medium से दूसरे medium में enter करती है तो हमारे पास उसकी frequency बदलती नहीं है f हमेशा constant रहती है unchange रहती है हमारे पास होता है equation v is equal to f lambda अब frequency change नहीं हो रही है तो actually velocity में change आया क्यों था क्योंकि wavelength change हो गई थी जब भी हम medium change करते हैं तो हमारी velocity कम हो जाती है यानि कि wavelength भी छोटी होई होगी तो हम आप आप देखो अगर initially lambda थी तो finally फिर हो जाती हम आई lambda divided by n अगर हम rare medium से denser medium की तरफ जा रहे हैं तो या फिर आप हमेशे ये वाला formula लगा के solve तो करी सकते हो velocity भी अगर हम rarer medium से denser medium में जा रहे हैं तो velocity भी कम हो जाती है इसीद को हमेशे या रखना जब भी dense medium में जाओगे velocity कम हो जाएगी फिर आता है हमारे पास snail's law उसमें क्या होता है हमारे पास n1 sin i is equal to n2 sin r इसका मैं diagram बनाना कैसे भूल गया यहाँ पर हमारे पास 2 medium हो सकते हैं इस तरीके से एक ray यहाँ पर incident है हमारे पास यहाँ पर एक medium dense होगा तो यहाँ पर मैं इस तरीके से medium बना देता हूँ सबसे पहले हम बनाएंगे यहाँ पर एक normal इस तरीके से यह है हमारा angle of incidence i और इस तरफ हमारा medium है n1 यह है हमारा n2 जिसमें enter करोगे उसको हम n2 बोल रहे हैं यहाँ पर light अब दोनों के refractive index के हिसाब से कुछ भी हो सकता है यहाँ पर लेकिन इस case में मैं diagram general बना देता हूँ इस तरीके से देखो light ray cd जाने की बजाए bend हो गई है कुछ मुड़ गई है यह है हमारा angle refracted angle reflection का angle यहाँ पर हमारा पास console लगता है n1 sin i is equal to n2 sin r वहती सिंपल सा है इस पर बहुत सारे questions होते है question solve करना शुरू करते हैं पहला सवाल the frequency of a light wave is in a material is 2 into 10 raise to power 14 hertz and wavelength is 5000 ang strong the refractive index of the material will be बहुत आसान सवाल है वीडियो को pause करके solve करने की कोशिश करो वैसे मैं भी कर देता हूँ बहुत ही आसान है इसलिए v is equal to f lambda हमारा पास value होती है और इसकी value हो जाएगी frequency किती थी 2 into 10 raise to power 14 hertz into lambda की value है 5000 ang strong यानिकि 10 raise to power minus 10 meter per second में हमारा पास velocity हो जाएगी सीरे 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 इसकी value किती हो जाती है 2 into 5 इसकी value हो जाती है 10 into 10 raise to power 14 वो जाएगा फिर 15 16 17 18 18 minus 10 यानिकी 8 meter per second हमारा पास refractive index होता है speed of light in vacuum divided by speed of light in medium उसकी value हो जाएगी 3 into 10 raise to power 8 point 1 into 10 raise to power 8 इसकी value हो जाती है 3 option number B is the correct answer जबरदस्ती यहाँ पर significant figures का खेल खेलने की कोशिश तो करी है लोगोंने पर कोई बात नहीं अगले सवाल पर चलते है wavelength of light of frequency 100 hertz is बताओ इसको कैसे solve करेंगे बहुत ही simple सवाल है यहाँ पर मीडियम हमें नहीं बताई किस मीडियम है उससे फर्ग पड़ता नहीं बताया तो हम मान लेगे कि vacuum में ही है हमाँ पर सवा formula है V is equal to F times lambda velocity होती है 3 into 10 raise to power 8 meter per second frequency है 100 hertz lambda की value यहाँ से कितने जाए कि lambda is equal to 3 into 10 raise to power 6 meter काफी बड़ी wavelength है 10 raise to power 6 meter है 3000 km लंबी wavelength है पर है तो है question में बोल दिया और राइट चलते हैं अगले सवाल पर an electromagnetic radiation of frequency and wavelength lambda traveling with velocity V in air इसको आप air को vacuum भी मान सकते हैं enters in a glass slab of refractive index mu the frequency wavelength and velocity of light in the glass slab will be सबसे पहली बात जो हमने सीखी कि frequency बदलती नहीं है frequency F की जगे F ही रहने वाली है अब हम vacuum से denser medium में जा रहे हैं तो vacuum का refractive index तो बन होता है हमारे पास जो velocity हो जाएगी वो velocity से कम होकर क्यों जाएगी V divided by mu और हमारी जो लेमडा है वो भी हो जाएगी लेमडा से कम होकर लेमडा divided by mu तो हमारा आंसर कौन सा हो जाता है यहां पर देखो n क्या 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 था frequency n है and यह तो हमारा actually option number a is the correct answer वहती simple सवाल था फ्री के marks बटे है 1997 में next question आते है और वो भी exactly similar है a beam of monochromatic light is refracted from vacuum into a medium of refractive index 1.5 the wavelength of refracted light will be यह कैसे सवाल होता है यह छोटी हो जाएगी wavelength wavelength of velocity कम होती है तो मैं पास answer जाएगा C सबको समझ मैं है और देखो green light of wavelength अब green भी आ गई light 5460 angstrom is incident on an air glass interface if the refractive index of glass is 1.5 the wavelength of light in glass would be देखो यहां पर लिखाना air glass interface इसका मतलब क्या होगा एर से glass में जा रही होगी ऐसे इनने clear नहीं किया बाद में blink भी दिया है कि glass के अंदर हमसे पूछी है wavelength तो ठीक ऐसे solve करने की कोशिश करते हैं पहली बात तो interface बना देता हूं यहां पर हमें जादा माता फोड़ी करने की जरूरत है नहीं हमाया पास green light अच्छे चलो मैंने blue बना दी यहां पर lambda की value थी कित्ती 5460 यहां पर हमाया पास lambda dash हो जाएगा वह जाता है lambda divided by mu उसकी value कित्ती हो जाएगी 5460 angstrom divided by mu की value कित्ती है 1.5 अब यहां तो आप इसको divide करो या फिर इसकी value देखने की कोशिश करो यहां पर हमें दिख रहा है वह वाली value यह आ जाती है डिवाइड करोगे तो answer हो जाता है यह फिर आप यहां पर none of the above भी है तो आप actually इसको solve करके देख सकते हो ठीक है इसको solve करोगे तो क्या आजाएगा 2 by 3 into 5 4 6 0 angstrom option number a आजाता है आप चलते है अगले सवाल पर light travels through a glass plate of thickness t and refractive index mu if c is the speed of light in vacuum the time taken by light to travel this thickness of glasses इससे आसान सवाल क्यों नहीं बना देते है अच्छली बना चुक है भी हम solve भी कल चुक है आसान आसान सवाल हमारे पास thickness कितनी है हमारे पास इस thickness के अंदर जब वो light ray इस तरीके से move कर रही होगी उसकी velocity कितनी हो जाएगी velocity की value हो जाएगी c divided by mu c होती है vacuum में speed और वो कम हो गई वहांप c by mu हमारे पास जो time taken होगा ठीक है time is equal to time कितना होता है distance upon speed distance है हमारे पास t speed की value है c divided by mu तो इसका answer जाएगा mu t upon c option number d is the correct answer बहुत ही आसान सवाल था लेकिन खुश हो जाओ क्योंकि ऐसे questions repeat होते है time taken by sunlight to pass through a window of thickness 4 mm whose reflective index is 3 by 2 बहुत आसान सवाल है इसको solve कर सकते हैं लेकिन हम solve भी नहीं करेंगे हम option देख के mark कर देंगे पहली बात हमें पता light इतनी फास चलती है 4 mm की thickness से निकलेगी सोचो उसे कितना time लगे है क्या उसका answer यह हो सकता है टू इंटू 10 बावर 8 seconds इतना समय लगता है क्या नहीं इतने में तो light कहां पहुंच जाती क्या इसका answer यह हो सकता है गा सका answer हो सकता है यह देखने में छोटा समय लग रहे है लेकिन ऊच्छ यहां से आ रही होती है तो bend हो जाती है और फिर इस तरी के जाती है तो हमको लगता है कि अरे यह light यहां से start होई होगे तो actually object यहां से लेकिन हमको ऐसा दिखाई देता है कि object यहां पर आ चुके तो हमारे पास actually थोड़ा सा shift आ जाता है और इस shift को calculate करने का जो तरीका है वो है यह shift s is equal to t t क्या है इसकी thickness t into 1 minus n of surrounding upon n of slab अकसर ऐसा होता है कि हमारी slab का refractive index surrounding से जादा होता है लेकिन कई बार question ऐसा भी बनाया जा सकते हैं कि बाहर की तरफ हमारे पास जादा refractive index वाला material है अंदर उसका refractive index कम है इसलिए हमें यह ध्यान रतने की ज़रूत है नहीं तो अकसर यह n surrounding की value भी 1 के बराबर होती है most of the cases यह formula आप याद कर सकते हैं इस formula का origin क्या है हम यहाँ से देखते हैं यहाँ पर देखो हमारे पास मालो कोई object यहाँ रखी हुई थी d distance पर यहाँ से यह ray निकलेगी और इस तरी के से bend हो जाएगी हमें लगेगा ray यहाँ से चलके आ रही थी हमें इसकी कुछ depth कम दिखाई देती है जो दिखाई देता उसको हम बोलते है apparent apparent depth की value आ जाती है हमारे पास d dash is equal to n2 by n1 times d याद कैसे रखेंगे कि पहले n2 रखना है n1 रखना है हमेशा ऐसे ध्यान रखना है अगर हम denser medium से rarer medium में जा रहे हैं तो apparent depth actual depth से कम होगी तो यहाँ पर हमारे पास की n2 by n1 की value 1 से छोटी होनी चीए n1 बड़ा होगा देखो हमें यह दिख पी रहा यह था medium number 1 यह था medium number 2 n1 की value बड़ी है n2 की value तो 1 है इसकी value maybe 2 हो सकते है 1.5 हो सकते है कुछ भी हो सकते है तो हमेशा d dash छोटी हो जाएगी denser medium से rarer medium में जाने में और इसी को घुमा फिराक है rearrange करोगे तो यह वाला formula यह ही से आता है इस पर based question solve करना शुरू करते है an air bubble in a glass slab refractive index is 1.5 यह बहुत अच्छा सवाल है इस star mark हम कर सकते है deep when viewed from one face an air bubble is 5 cm deep when viewed from one face and 2 cm deep when viewed from the opposite face the thickness of this slab is तो हमारे पास इस question में हो क्या रहा है देखो एक इस तरीके से slab है और अगर हम यहां से देखते हैं तो हमें 5 cm की दूरी पर वो देखता है और इधर से देखते हैं तो हमें 2 cm की दूरी पर देखता है तो यह 2 है यह 5 है तो हमारी slab हमें लगेगा कि 7 cm चौड़ी है option number C हम mark करते हैं यह जो हमें देख रहा है उससे थोड़ी ज्यादा ही यहां पर length होगी क्योंकि apparent depth हमें चोटी दिखते है वीडियो को pause करो solve करने की कोशिश करो यह वाली length कितनी थी और answer बताओ question solve करने की कोशिश करते हैं हमारे पैस देखो सबसे पहले तो यह वाली length मुझे 5 दिखाई दे यह actually मैं इसको बानलो बोल देता हूँ D1 और इसको मैं बोल देता हूँ D2 तो मुझे D1- यानि D1 कितनी दिखाई दी उसकी value दी होगी है 5 cm और उसकी value होगी कितनी वो D multiplied by N1 by N2 होके अब यहाँ पर यह था हमारा denser medium यह था rarer medium denser से rarer में आते हैं तो हमें छोटी दिखाई देती है parent depth छोटी हो जाती है यहाँ पर हमारे पास N1 by N2 वो क्या होगा 1 divided by 1.5 चीक तो हमारे पास formula भी था N2 divided by N1 times D यहाँ पर अगर यहाँ से rarer originate होती है तो यह था medium number 1 यह था medium number 2 N2 की value है 1 N1 की value है 1.5 तो वही लिख दिया हमने 1 divided by 1.5 और राइट यहाँ से D की value कितनी आ जाती है sorry D1 आये D1 की value होती है 5 into 1.5 यानिकी 7.5 cm इसी तरीके से हम D2- जब हम इस तरफ से देखते हैं तो हमें दिखता है कि यह सिर्फ 2 cm की दूरी पर है ऐसा question में बोला है लेकिन असलियत में वह value होगी 1 divided by 1.5 times D2 यहां से D2 की value हो जाती है 2 into 1.5 यानिकी 3 cm तो जो total thickness है उसको मैं बोल देता हूं D is equal to D1 plus D2 उसकी value जाहेगी 7.5 plus 3 is equal to 10.5 cm option number B is the correct answer चलते हैं अगले सबाल पर a microscope is focused on a mark on a piece of paper and then a slab of glass of thickness 3 cm and refractive index 1.5 is placed over the mark how should the microscope be moved to get the mark in focus again बहुत अच्छा सवाल है लेकिन इसमें microscope का actually कोई use रही है तो देखो हमाया पास मान लो यह microscope है उपर है ऐसे कुछ यहां पर हमाया पास एक mark था कुछ इस सर्मान लो उसको हम बोल देते हैं वो object थी वो रखी भी थी यह focus में दे फिर हमने क्या किया यहां पर इस तरीके से एक glass की slab रख दे तो क्या होता है object का जो distance था वो actually थोड़ा उपर दिखाई देने लगता है हमारे पास यहां पर हमारे पास object को डैश हो जाएगा इस तरीके से तो हमारे पास यहां से अगर object थोड़ा उपर से खिरक गई है तो या तो अब मैं इसका focus change करूंगा focus घुमा घुमा करके जो focus change करते या फिर दूसरा option होगा कि मैं इस पूरे के पूरे को थोड़ा सा उपर move कर दूँ मैं इसको पूरे को थोड़ा सा उपर move कर दूँगा तो फिर से focus point भी यहां पर आ जाएगा और फिर से हमारी object हो जाएगी हो जाती है डी डैश यह था हमाँ पास 3 cm क्या मैं लेख सकता हूँ डी डैश is equal to 3 cm into किस से multiply करना पड़ेगा n2 by n1 उसकी value किती हो जाती है 1 divided by 1.5 1 divided by 1.5 और वैसे भी हमें पता है उसकी value छोटी आने वाली थी तो यहां पर 1.5 से multiply करते तो बड़ा हो जाता इसकी value यह 3 divided by 1.5 यानि की 2 cm तो यह डी डैश की value 2 cm यानि हमारी object apparently 1 cm उपर किसी की है apparently मतलब ऐसा दिखेगा तो हमें microscope को भी 1 cm अप करना पड़ेगा o dash moved 1 cm upward इसका मतलब अप्शिन नमबर D is the correct answer ठीक अगले सवाल पर चलते हैं one face of a rectangular glass plate 6 cm thick is silvered an object held 8 cm front of the first face forms an image 12 cm behind the silvered face the refractive index of the glasses यह बहुती confusing का question है इसमें actually setup हमें समझने में थोड़ी सी issue हो सकती है ठीक है तो मैं पहले बता देता हूं उसके बाद आप इस वीडियो को पॉस्ट करें करने की कोशिश करना हमारे पास है किस तरीके से glass slab है glass slab की thickness कितनी है 6 cm उसकी एक side को हमने कर दिया polish तो यह बन गया हमारा mirror और यहां से 8 cm की दूरी पर हमारे पास एक object रखे हुई है इस तरीके से अब हमसे बूला है कि यहां से जो image बनी है वो silvered face से 12 cm पीछे बनी है यहां पर मतलब पहली बाद जब मैंने question बढ़ा था मैं थोड़का confused हो गया था कि पहली बाद तो image देख कौन रहा है अगर मैं यहां से देखूंगा तो मेरी calculation शायद अलग हो जाएगी लेकिन object अगर कुछ ऐसा लिखावा नहीं है तो हम जहां पर object है हम यहीं से बैट करके देख रहें अब यहां से अगर मैं देखूंगा तो मुझे क्या दिखाई देगा मुझे यह mirror थोड़ा सा इधर खिसका हुआ दिखाई देगा अगर यह actual depth 6 थी क्योंकि यह denser medium है उसके हसाब से मेरी image का form और यह वो भी गड़बर हो जाएगी तो यह question थोड़ा सा अजीब है इसमें जो answer निकल के आता है उसके हसाब से में यह वाली surface को ही लेना है तो अब clarity मुझे थोड़ा नहीं लगी हो सकता है आप लोगो समझ में आ रहा हो पर मेरे हिसाब से question में थ अब इसको solve कर से करोगे हम देख रहे हैं यहां से यहीं पर I piece है हमारा I piece है आई ही है अगर यहां से देख रहे हैं तो इसको solve कोने का क्या तरीका होगा पहले तो हम मान लेंगे यहां पर हमारा mirror ही कुछ इस दूरी पर सरक्के आ गया है this is t अब mirror ही आगे से रख के आ गया है तो mirror से तो जो images बनती है ये वाला distance और ये वाला distance exactly बराबर हो तो ये हम लगा सकते हैं क्या लिख देंगे हम 8 plus 6 minus t ये t था तो ये हो जाता है 6 minus t 8 plus 6 minus t is equal to 12 plus t यहां से देखो t की value किती है 8 plus 6 14 minus 12 यानि कि 2 is equal to 2t t की value आजाती है 1 centimeter अब हमें क्या करना पड़ेगा हमारे पास जो चीज 6 centimeter की दूरी पे थी वो हमें 1 centimeter खिसकी भी दिख रहे है यानि की 5 centimeter पे दिखाई दे रहे है क्या मैं लिख सकता हूं D is equal to 6 centimeter D dash is equal to 5 centimeter राइट पामुला लगा दो D dash is equal to 1 divided by mu times D यहां से आंसर जाता है 5 is equal to 1 upon mu times 6 यहां से mu की value हो जाती है 6 upon 5 which is equal to 1.2 option number C is the correct answer और इसे के साथ हमने सारे के सारे question solve कर लिये हैं अब चलते हैं next topic पर आ गया है बहुत जादा पूछे आना वाले topic total internal reflection जिसे TIR भी हम बोलते हैं और ऐसा क्या खास है इसमें कि इसके इतने साथ सवाल आते हैं बहुत लोग के उपर से चलाया था यह concept आज इसको हम देखते हैं देखो हमारे पास अगर एक denser medium है दूसरा rare air medium अगर मैं सीधी light इस तरीके से भीजता हूं तो यहां से भी सीधी light इस तरीके से चलिया थी बस उसकी velocity थोड़ा फास्ट होती है इक लेकिन गई तो सीधी है अगर मैं इस angle से भीजूँगा तो यह थोड़ी इस तरीके से bend हो जाती है वहां से ऐसे तो जा नहीं सकती एंगल ऑफ इमर्जेंस यह बाहर निकलने का एंगल 90 इस से बढ़ा हो इनी सकता यहां से जाने वाली light ray के लिए कोई भी बाहर निकलने के लिए कोई एंगल निया तो light ray क्या करेगी यहां से इस तरीके से reflect हो जाती है और reflect होती है तो यह एक internal reflection total इसलिए बुले आता है क्योंकि हमारा जो regular reflection होता ना एक mirror लेते हैं उसके पीछे कुछ silver करते है तो उसमें जब भी light आती है 100% reflect नहीं होती थोड़ी सी कुछ तो 0.101% कुछ तो जाता होगा यहां पर scope ही नहीं है physics नहीं बना कर दिया तो total reflection होता है absolute 100% इसलिए इसी चीज इसको use भी किया जाता है हमारा जो fiber optics cable बनाई जाते हैं क्योंकि total reflection हो रहा है तो कोई loss नहीं होता उसमें और light की speed इतनी fast है कि communication के लिए सची कोई चीज हो नहीं सकते इसलिए इसके fibers भी बनाए जाते है अब यहां पर एक angle जिसके बाद reflection होना start होता उस angle में कुछ खास बात ही होगी इसलिए से बोला जाता है critical angle critical angle को हम theta c या फिर सिर्फ c या फिर ic कुछ भी लिख सकते हो जो भी आपको लिखना है समझ आप जाओगे उसकी value क्या हो जाएगी देखो यहां पर लगा तो snail slow बाहर हमारा पस nr into angle of emergence is equal to nd denser medium का angle of incidence इसकी value आजाएगी यहां से nd sin ic is equal to nr sin 90 यह angle हमें पता है बाहर 90 degree पर निकलने वाला जिसकी value हो जाती है 1 और यहां से ic की value जाती है sin inverse nr upon nd अब और एक चीज़ देखना पर कैसे याद रहेगा यह उपर r है कि nd है साइन की value हमेशा 1 से छोटी होती है यह जो अंदर वाली value हो हमेशा 1 से छोटी होनी चाहिए इसलिए यहां पर जो denser medium है उसको हम denominator में रखते है इस तरी की समय पास critical angle आ जाता है अब कुछ common values भी याद कर लो water के लिए critical angle की value होती है 48.75 degree और diamond के लिए होती है 24.41 degree NCIT की values है य questions solve करना शुरू करते है in total internal reflection when the angle of incidence is equal to critical angle for the pair of media in contact what will be angle of refraction reflection का एंगल क्या होगा बहुत ही आसान सवाल है पहली बात तो यार इनने क्या question है in total internal reflection question में बूला जा रहा है कि यहां reflection हो रहा है तो फिर reflection का angle कैसे पूछ सकते हैं तो पदा नहीं क्या है लेकिन हम हमारी theory के हिसाफ से जो हमने पढ़ा है हम उसको लगाएंगे देखो हमाया पास यहां पर एक critical angle होता है यह होता है हमारा eye और इसकी calculation के लिए हम मान के चलते हैं क इसकी बाहर वाला जो angle है वो 90 degree होता है इसके जोस्त थोड़ा सा उपर लोगे तो reflect होने लग जाई होड़ा से नीचे लोगे तो हमाना answer इसको मैं demark कर रहा हूं वैसे तो question में ही घड़बर है reflection के वादा reflection कैसे पूछ सकते हूं next question which of the following is not due to total internal reflection working of optical fiber हमने अभी सुना था कि यह total internal reflection पर काम करता है difference between apparent and real depth of pond इसमें total internal reflection नहीं लगता है यह हम question solve कर चुके है यह हमारा answer हो गया है फिर भी देख लेते है mirage on hot summer days और यह हमारा total internal reflection से काम करता है साथ में इसी का उल्टा भी effect होता है जिसको looming बोलते हैं उसमें ship उपर तैरते हुए दिखते हैं उल्टा उल्टा तो mirage and looming both use this concept of TIR and brilliance of diamond diamond इतना brilliant है वो नीट में AIR 1 ले आएगा तो उसमें total internal reflection का use होता है diamond जो चमकता है उसको इस तरीके से तराशा जाता है हीरे को cut मार मार करके उसमें बहुत जादा हर एंगल पर चमक आती है उसका critical angle 24 degree something है तो हर light almost majority of light internally reflect हो करके पता नहीं क्या क्या है हर एंगल पर चमकता हो देखता है इसी लिए हीरा इतना popular था है यह रहेगा हीरा है सदा के लिए option number B is the correct answer next question a ray of light traveling in a transparent medium of reflective index mu falls on a surface separating the medium from air at an angle of incidence 45 degree for which of the following value of mu the ray can undergo total internal reflection question देखो इस question को कैसे solve किया जाए पहली बात तो हम इसको बिना pen उठाए solve कर सकते हैं इसमें answer होगा C अगर एक answer correct है तो option number C क्योंकि सबसे ज़्यादा जो हमाई पास reflective index है अगर उससे कम में total internal reflection हो रहा है तो इसमें तो होगा ही होगा अगर हमें एक ही mark करना है तो answer number C है पर solve करने की कोशिश करते हैं हमाई पास यहाँ पर देखो इस तरीके से incident ray का angle है 45 degree और total internal reflection हो रहा है तो हम मान लेते हैं कि वह इस तरीके से 90 degree पर वह हमारी निकल चुकी है हम क्या लिख देंगे यहाँ पर था mu यहाँ पर था air का 1 तो mu into sine of 45 is equal to 1 sine 90 degree इसकी value हो जाती है 1 यह हो जाता है mu into 1 by root 2 is equal to 1 यानी mu की value हो जाती है root 2 which is equal to 1.414 अगर उससे ज्यादा refractive index है तो critical angle हमारा यहीं कहीं रह जाएगा छोटा हो जाएगा छोटा होता चला जाएगा और यह फिर total internal reflection होगा इसमें answer option number C आ जाता है correct आगे चलते है a small coin is resting on the bottom of a beaker filled with liquid यहाँ पर सिक्का बढ़ाए array of light from the coin travels up to the surface of the liquid and moves along its surface यहाँ से रहे ऐसे गई और along the surface इस तरीके से जा रहे है तो again यह वाला जो angle होगा आई यह हमारा critical angle होने वाला how fast is the light traveling in the liquid अच्छी चीज पूछी इन्होंने इन्होंने यह पनी पूछा कि इसका refractive index बता उन्होंने एक step extra बढ़वा दिया हमारी calculation में कि अब आप यह चोटा angle है यह हो जाता है 37 degree तो यह वाला angle भी हो जाएगा 37 degree correct दो parallel line के बीच के यह वाले opposite angles है all right i is equal to 37 degree और हम यहां पर लिख देंगे n sin 37 is equal to 1 sin 90 sign 37 की value बताओ sign 37 यहां पर हमें देख रहा है यह है 3 perpendicular divided by hypothesis इसकी value होते है 3 by 5 n equal to 5 by 3 हमारे पास answer आजाता है लेकिन हमसे n नहीं पूचा है speed of light in water यहां पर liquid जो भी है speed is equal to c divided by 10 which is equal to c की value कितनी है 3 into 10 raise to power 8 divided by 5 by 3 इसकी value हो जाएगी v is equal to t into 3 9 by 5 into 10 raise to power 8 which is equal to 9 by 5 करो 18 by 10 1.8 into 10 raise to power 8 meter per second which is option number d correct answer जलते अगले सवाल पर a light ray falls on a rectangular glass slab as shown ठीक है the index of reflection of glass if total internal reflection is to occur at the vertical faces पहली बात यह सवाल गलत बनाया हुआ है यहां से अगर ray ऐसे आ रही है थोड़ा तो bend होगी यह question तुम थोड़ा तो अच्छा सा बनाओ ठीक है तो हम इसको बनाते अब यहां से होने के अवाला है यहां से रहे ऐसे आएगी और फिर total internal reflection से ज्यादा हम मान लेते कि यहां पर इस तरीके से 90 डिग्री पर वो निकल गई है stop करने की कोशिश करते हैं पहले तो हमें यहां पर यह जो आर है वो पता करना पड़ेगा इसका डाइग्राम मनाता हूँ मैं फिर से यहां पर 45 डिग्री पर इंसिडेंट थी यह है हमारा आर तो पहली स्नेल्स लॉक की एक्वेशन के लिखेंगे 1 इंटू साइन 45 इस तरफ का हो गया इस इक्वल टू यहां का जो भी एंट था इंटू साइन इस इक्वल टू एंट साइन एक अच्छी यह आर था तो यहां पर हमारे पास यह जो एंगल बनेगा यह एंगल कित्ता हो जागा 90 माइनस आर ठीक और यहां से फिर हमारे पास बोला है टूटल इंटरनल रिफलेक्शन होया तो हम मान लेते हैं यहां पर रे इस तरीके से निकल गोई होगी च्री टीकिल एंगल हमें इसको बोल ला आपसी के एदर भी जा सकते प्याते किष मतलब हम इसको इसको सॉफ होटें दूसरे स्नेज ऩर की एक्वेशन होजाएगी हमारे उन इंट्व साइन आफ नीटि माइनस Lee जिसकी वैल्यू अपने अप फाने जातर है पहला स्नेल स्लोर यहां लगा है दूसरा स्नेल स्लोर यहां पर लगा है इन दो एक्वेशन से हमें सॉल्व कर देना है तो यहां पर देखो n की वैल्यू क्या रती है यहां पर मैं लिख सकता हूं 10 is equal to 1 upon root 2 into sin r यहां से हमें पता चलता है n cos r is equal to 1 cos r की value हो जाती है 1 by n cos r is equal to 1 by n यहां से sin r की value हो जाएगी under root of 1 minus 1 by n square correct sin square theta plus cos square theta is equal to 1 होता है वहां से हमाँ पास आ जाता है अगर cos r की value पता है तो sin r की value हम इस तरीके से निकाल सकते हैं तो यही sin r को मैं यहां पर रख दूँगा तो मैं पास n की कुछ value हाजाएगी देखो इसको दोनों तरफ पहली बात तो square कर दो यहां पर square कर दो तो जगे गहां है n square is equal to 1 by 2 upon 1 upon sin r का square root 2 का square 1 by 2 हो गया sin r का square कर दो इसका भी square करोगे तो यह जाएगा 1 minus 1 by n square यहां पर हम लेंगे यह जाएगा n square minus 1 और उपर हमाँ पास n square यह दा चला जाएगा n square से n square कट गए हमाँ पास value आती है n square minus 1 is equal to 1 by 2 n square is equal to 3 by 2 n is equal to under root 3 by 2 option number a is the correct answer full our calculations दिखनी रहोगी चाहद आपको जूम करके देख लेना next question light enters at an angle of incidence in a transparent rod of refractive index n okay यह कुछ fiber optic जैसे दिख रहे हैं for what value of refractive index of the material of the rod the light once entered into it will not leave it through its lateral face whatsoever with the angle of incidence बहुत अच्छा सवाल है देखो हमारे पास इस तरीके से बहुत ही लंबी rod है फाइबर optics आ गया है basically अब यहां से अगर मैं इस तरीके से रे डालूंगा तो सीधी की सीधी चली जाएगे अगर मैं यहां से थोड़ी टेड़ी रे डालूंगा यहां पर थोड़ा bend होगी और यहां पर टोटल internal reflection हो जागा फिर वह ऐसे reflect होती होती उदर चली जाएगे अगर मैं कुछ ऐसा एंगल पर डालूं कि यहां पर critical जादा worst की scenario क्या कर सकता हूं कि मैं रे को एकदम 90 डिग्री पर ही incident कर दो तो इसलिए मेरे पास i is equal to 90 डिग्री हम लेंगे 90 डिग्री पर जाएगी तो रे इस तरीके से reflect होगी यह है हमारा angle r ओके तो यहां पर r की value है जाती r is equal to देखो 1 into sin 90 is equal to 10 into sin r यहां से हमारा पास आ गया इसकी value है जाती है 1 अब यहां पर इस जगे पर देखो यहां पर हमारे पास यह जो incidence का angle है दूसरा वाला वो critical angle के बराबर होना चाहिए तो 90 minus r should be critical angle critical angle के लिए condition हम क्या लगा देंगे देखो n into sin of 90 minus r is equal to 1 sin 1 बाहर की तरफ हमारा पास क्या हो जाएगा इस तरीके से मालो critical angle वाली condition है तो 90 degree है तो n sin 1 into sin 90 degree जिसकी value हो जाती है 1 ओके तो हमारे पास दो equation आ गई है क्या है वो दो equation पहली बात तो n sin r is equal to 1 दूसरी है n cos r is equal to 1 n sin ic अच्छा यहां पर क्या हमें symmetry से दिखाई दे रहा है कि अगर यह angle भी critical angle है और यह angle भी critical angle है तो दोनों ही angle के value बराबर हो जाएगे यहां पर 90 degree से आओगे तो यह critical angle पर हो गए और इधर भी TIR होना है तो इसकी value भी critical angle के बराबर होनी चीए यहां पर हमें दिखाई देता है कि ic की value जो r है उसकी value हो जाती है 45 5 degree अब यहां से r की value आप इन दोनों में किसी में भी लगा दो और यहां पर मैं देख भी रहा है कि sin r और cos r की value 1 कब हो सकती है जब दोनों की value बराबर हो जाए sorry sin r और cos r दोनों बराबर यहां पर होने चीए cos r यहां से आप solve कर सकते हो n into 1 by root 2 is equal to 1 n is equal to root 2 अब यह तो minimum value है n की इससे ज्यादा कुछ भी हो सकता है इससे ज्यादा dense कुछ भी बना सकते है तो n की value कित्ती रहेगी n should be more than root 2 option number a is the correct answer next question पर जलते है अच्छा सवाल ता है यह यह भी अच्छा सवाल है starma a point source of light is placed 4 meter below the surface of refract water of refractive index 5 by 3 पानी की surface बनाए उससे 4 meter नीचे एक point source रखा हुआ है the minimum diameter of a disc which should be placed over the source on the surface of water to cut off all light coming out of water तो यह बहुत ही अच्छा interesting सवाल है और ऐसे सवाल NEET में JEE में JEE advance में सब जगे पूचे आते हैं क्या होता है यहां से कुछ light ऐसे सीधे आएगी अच्छे जो light सीधे जारी थी वो तो बाहर निकल जाएगी कुछ एक light होंगी जो ऐसे जाएगी और वो almost 90 degree पर निकलेगी उससे जादा angle पर अगर कोई भी light भेजोगे तो वो total internal reflection हो जाए इन वाली rays से तो हमें फरकी नहीं पड़ता हमें अगर रोकना है कि कोई भी light ray बाहर न जाए तो हमें इसको रोकना पड़ेगा इसको रोकना पड़ेगा इसी तरीके से कोई सी light ray इधर जा रही होगी जो भी ऐसे आएगी हमें इनको रोकना पड़ेगा तो हमारे पास actually आप देखोंगे किस तरीकी से disk हो जाएगी यहाँ पर जो सारी light rays है उन्हें हमें रोकना पड़े उस disk का पता करने के लिए हमारे पास ये radius क्या हम पता कर सकते ये था हमारे पास 4 तो हमारे पास देखो ये हो जाता है angle of incidence ये भी हो जाता है angle of incidence आई के बराबर यहाँ पर हम solve करेंगे 5 by 3 sin i is equal to 1 sin 90 degree इस point पर हमने स्नेल स्टो लगा दिया यहाँ पर refractive index है 5 by 3 angle of incidence है आई दूसरी तब हमारे पास 90 degree पर हवा में बाहर निकल गई solve करेंगे तो यहाँ से आ जाएगा हमारे पास sin i is equal to 3 by 5 यानि कि i is equal to 37 degrees तो अगर हमारे पास i की value 37 degree आ गई है तो क्या मैं r की value पता कर सकता हूँ देखो इस triangle में हम लिख सकते है r by 4 is equal to 10 i यानि कि 10 37 उसकी value कित्ती होती है 3 by 4 यहाँ से r की value हो जाती है 3 meter हमें क्या पता करना है the minimum diameter of a disk which should be placed over the source तो हमाया पास r की value 3 meter पताक से लोग 3 mark कर देंगे तो answer गलत हो जाएगा हम से पूछा है diameter यह क्या है radius तो diameter डाया is equal to 6 meter option number B is the correct answer गलती से D mark मत कर देना अच्छा सवाल नीट ने अच्छा सवाल पूछे इसी के साथ यह topic हमारे यहां पर खतम होता है अब हम चलता है next topic पर Spherical Refraction Spherical Refraction में क्या होता है हमारे पास फ्रीकल सर्फेस होती है अभी तक हम जो भी रिफ्रेक्शन पढ रहे थे उसमारे पास यहां पर एक इस तरह के से प्लेन सरफेस होती है टी एक तरफ मीडियं वन ता आप दूसी यहां पर अब यहां पर हमारे पास जो formula use होता है n2 by v minus n1 by u is equal to n2 minus n1 divided by r इसका derivation आप देख सकते हो कहीं से आ है यहां पर सारी values हम रखेंगे sign convention के साथ सिफ formula याद कर लो खुश हो जाओ नीट में अभी तक इस चीज़ से directly सवाल नहीं आ है लेकिन यह बहुत ज़रूरी है क्योंकि lens maker formula के derivation में भी यह आता है तो आपको यह formula तो पता हो नहीं चाहिए तो इसी का continuation में हमारे पास दूसरा formula है जो आजाता है lenses के बारे lenses सबसे बारे तो lens की focal length हमें पता करनी पड़ी हमारे पास mirror में focal length कितनी हो जाती थी radius of curvature की half लेकिन lens में हमारे पास एक lens का refractive index होता है उसके बाद होता है surrounding का refractive index तो 1 by f focal length is equal to nl divided by ns minus 1 multiplied by 1 upon r1 minus 1 upon 8 यहां पर सारी की सारी values हम with sign convention use करेंगे यहां पर r1 मारला हमारे पास इस तरीके का lens है तो r1 पहला light किस पर टकराई है उसका radius of curvature होगा यहां पर हम देखते हैं कि यह इस तरीके से convention के साथ हमें use करनी है focal length भी positive आ सकती है negative भी आ सकती है focal length भी हम देखेंगे कि mirror sorry lens के इस दिशा में है या इस दिशा में है वो भी हमें इसी से पता चल जाता है एक बार हमारे पास focal length आ गए फिर हम वही formula हमारे लगा सकते हैं 1 by V minus 1 by U is equal to 1 by F काफी similar है mirror वाले formula से mirror वाले में यहां पर हमारे पास plus रहता है इसी को rearrange करोगे तो V की value होता है V is equal to UF upon U plus F mirror में हमारे पास यहां पर minus हो जाता है पाउर का formula देखो पाउर का formula 1 by F सीदे सीदे mirror में हमारे पास minus 1 by F होता था और magnification है V by U mirror में हमारे पास minus V by U हुआ करता था तो सब जेगे minus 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 ध्यान रख फिर कुछ बहुत सारे questions नीट में पूछे गए हैं जिसमें हमारे पास बहुत सारे combination मना दिया एक lens ऐसा वाला लगा दिया दूसरा ऐसा लगा दिया फिर में भी यहां पर mirror लगा दिया तो हमारे पास सभी को हम equivalent कैसे बनाएंगी हम power सब्सक्राइड करते है पार effective is equal to p1 plus p2 plus p3 और जितने भी lenses लगा दिया है mirror लगा दिया है उसके हिसाप से पार देख लेते हैं अच्छे अगर हमारे पास plane mirror लगा यह प्लेन मिरर की पार कित्ती होती है कौन बताएगा पार होती है one by focal length और plane mirror की focal length होती है infinity तो पार हो जाएगी one by infinity याने की पार हो जाएगी zero तो एक हाइट of image is equal to magnification times height of object सारी value sign के साथ लगाना magnification negative है तो magnification के value negative लगाना उससे मैं पता चल जाएगी height of image उपर बन रहे है कि नीचे बन रहे है erect बन रहे है कि inverted बन रहे है तो इस तरीके से हाँ तो question solve करना शुरू करते है lens से based पहला सवाल an equi-convex lens equi-convex के बाता है जिसकी दोनों तरफ का हमारे पास radius बराबर an equi-convex lens has power p it is cut into two symmetrical halves by a plane containing the principal axis the power of one part will be हमाई पास पहले एक ऐसा lens था ठीक है यह principal axis था बाद में उसको cut कर दिया कैसा बना दिया इस तरीके से यह एक lens हो गया यह दूसा lens हो गया तो बताओ भाई हमारे पास अच्छा सवाल है हमारे पास finally इन दोनों की जो power होगी क्या वो अलग-अलग होगी यहाँ वादे को symmetry से काटा बीच में से पहली वाद तो इनकी जो भी power होगी वह एक जैसी रहने वाली है इन दोनों में कोई भीदबाव हम नहीं करें लेकिन क्या होगी अगर यहाँ पर पावर थी पी तो क्या यहाँ पर पी बाई टू हो जाए है पावर होती है पावर होती है वन बाई इस सिर्फिद्दे के आशवा एक बाई नहीं तो सर्फेस का भी है और से लिया पावर में कोई चैन्ज नहीं आए तो इसकी विजाए गार मैं इसको कटता गवा बाद में मेरे पाथ लेंस पार दो कि एसे बाजते अब देखो यहाँ पर एक कर्व ति दूसरी करव यहां पर एक करवड़ दूसरी प्लेन हो गए हमारे रेडियस भी चरब बदले है ऐसे में हमारी पावर चेंज होती है और आचली आप देखोगे कि वो हाफ हो जाती है अगर दूनों साइड के रेडियस सही थे तो यहां पर आचली P by 2 नहीं होगा, power की power P ही रहने वाली है, हमारा answer आजाता है A is the correct answer चलते है next question पर An equiconvex lens is cut into halves, two halves along first XOX XOX, पहले तो ऐसे cut दिया, यह तो वह है जो अभी हमने पिछली बात देखा था, second is Y होबा है, दूसरा है, इसको इस तरीके से cut आ है Let F, F' and F' be the focal lens of the complete lens of each half in case 1 and each half in case 2 respectively पहले तो हम lenses बनाते हैं, हमारा पास एक lens तो यह पूरा का पूरा इसकी focal length दी होई है, F दूसरा lens है, जिसमें हमने XOX पे काटा है, तो ऐसा होगा, इसको हमने बोला है F' और तीसरे में हमने इस X से काटा है, तो यह बोला है, इसको F' बताए, कौन-कौन सी focal lens सेम होने वाली है, देखो यहाँ पर जो दो reflecting surface हैं, यहाँ पर भी exactly दो same reflecting surfaces हैं, तो यहाँ पर focal lens change नहीं होगी, तो हमें पता चल दाए था, F is equal to F' दूसरे case में हमाई reflecting surface एक बदल गई है, यहाँ पर यह curved reflecting surface थी, curved reflecting surface थी, अब आगई है plane, तो क्या हुआ होगा, तो अब देखो इसको solve कैसे करोगे, पता कैसे करें, यहाँ पर क्या मैं इस lens को बोल सकता हूँ कि this is equivalent of मेरे पास दो इस तरीके के अलग-अलग lens लगे होते है अच्छो यह equi convex है, यानि इसके दोनों side के curvature बराबर है, अगर इस half की power होती P' इसकी power होती P' इसकी power होती P' तो हमाई पास total power कित्ती हो जाती 2P' 2P' की value कित्ती है, 1 by F, है ना क्योंकि इसकी focal length F है तो इसकी total power कित्ती है 2P' is equal to 1 by F और P' की value कित्ती है P' की value हो 1 by F double dash यहां से में पता चलता है 2 upon F double dash is equal to 1 upon F यानि की F double dash is equal to 2F यहां पर हमारा option number B correct answer हो जाता है चलें एक ले सवाल पे, यह अच्छा सवाल था a lens having focal length F and aperture of diameter D forms an image of intensity I aperture of diameter D by 2 in central region of lens is covered by a black paper focal length of lens and intensity of image now will be respectively बहुत अच्छा सवाल है बहुत ही conceptual सवाल है देखो यहां पर क्या हो रहा है हमारे पास इस तरीके से एक lens है यह ऐसा circle मैंने बनावा पुरा और इसका कुछ इस तरीके से principal axis रहा होगा यहां से हमारी lights मान लो इस तरीके से जाती है कहीं पर image बनाती है इस तरीके से जाती है कहीं पर image बनाती है अब अब हमारे पास क्या किया है हमने यहां पर बीच में इसका रही थी वही बन रही थी तो lens की focal length में कोई change नहीं होने वाला है पैरलल आ रही है मतलग इससे फर्क क्या पढ़ा है न दोनों case में अंतर गया है अगर यहां पर point source था तो यहां पर raise निकल भी ज्यादा रही होती है जो यहां पर आ रही थी यहां पर maybe कम raise आ रही होती है यहां पर और कम raise होती है हम पैरलल मानने थे सब जगे मानने लो बराबर raise आ रही थी अगर मैं इसका side view देखूं तो इतने बड़े area में से हमने half बीच में से ऐसे इसको block कर दिया है तो भले ही यह diameter का half diameter है लेकिन area wise a dash is equal to 3 by 4 of initial area हो जाएगा कैसे हुआ यह हमने सिर्फ half radius को block किया है और area होता है radius के proportional अगर हमने half radius को block किया है इसका मतलब यह जो area block हुआ है वो area का 1 by 4 block कर दिया है तो बचा कितना 3 by 4 जितना बचा उसे हिसाब से हमारी intensity हो जाएगी तो initially अगर हमारी intensity आई थी तो अब 3 I by 4 हमारी intensity बचेगी option number C is the correct answer चलते हैं अगले सवाल पर two thin lenses of focal length f1 and f2 are in contact and coaxial the power of the combination is बहुत अच्छा सवाल है वीडियो को pause करो साल को नहीं कोशिए शुर। किसी भी combination में हमारे पास जो final power होती है हम उसको power effective को d लिख देता हूं power final is equal to d1 plus d2 पहली power क्या होगी मतब d1 number d is the correct answer नेक्स सवाल देखते हैं अ convex lens and a concave lens each having same focal length 25 cm आप put in contact to form a combination of lenses the power inductors of the combination is 0 कैसे आए है देखो हमारे पास एक convex lens है इस तरीके से इसकी focal length है 25 cm यानि कि वो रही होगी plus 25 cm दूसरा है हमारे पास concave mirror sorry lens इसकी focal length भी है 25 cm लेकिन वो रही होगी minus 25 cm पर फाइनल हमारे पास power किती हो जाती है power final is equal to p1 plus p2 जिसकी value जाएगी 1 upon 25 plus 1 upon minus 25 it is equal to 0 तो हमारे पास power of combination की value आ जाती है 0 और इसको आप देख भी सकते हैं दोनों को जब lenses को आप चिपका होगे है तो आपको मिलता क्या है हमें कुछ ऐसी चीज मिल जाती है यह एक lens है दूसरा यह एक lens है यह वाली surface और यह वाली surface आपस में parallel हो गई तो actually effectively को जाता reflection यहां पर हो नहीं रहा होगा कुछ गडबर जरूर होती है लेकिन हम इतने thin lens मानते हैं कि हमारे पास यह मान लो एकदम parallel हो गया तो जाता है डिटल में नहीं कुछेंगे है हमारा अहां से तो आगे 0 चलते हैं आगे तो similar thin equi convex lenses और focal length f each are kept coaxually in contact with each other such that the focal length of the combination is f1 हमारे पास इस तरीके से दो lenses है combination की focal length f1 कमान लो हमारे पास एक lens की पावर थी p और focal length f दूसरे की पावर थी p और focal length f और यहां से हमें पास total power हो जाती है p 2p is equal to 1 upon f1 एगे सबको समझ माहें एगे जए है यह है लिए सबको समझ माहें एगे फिर इन्होंने क्या किया, यहां पर जो दोनों के बीच की जगह है, उसको भी सेम लिक्विट से भर दिया है, हमारे पास फिर एफेक्टिवली कैसा लेंस आ जाएगा, कुछ ऐसा लेंस आ जाएगा, इस तरीके से, अब यहां पर देखो, हमारे पास एक सर्फिस का रेडियस है, दूसरी का भी था R, इसका भी R है, इसका भी है R, बीच में जो लेंस बचता ए, उसकी भी focal length यहां ठीक सेम हाजाएगी, लेकिन उसकी power होजाएगी, वांइनस P, पोकल लेंस सेम होंगी, उसकी convex और concave के कारण उसकी minus में power हो जाएगी हमाया पास यहाँ पर अब total power किती हो जाती है P minus P plus P total यह plus P था यह plus P था total हो जाता है P minus P plus P which is equal to P which is equal to 1 upon F2 हम से क्या पूछा है इन दोनों का ratio पूछा है the ratio F1 by F2 F1 by F2 is equal to 1 upon 2P upon 1 upon P which is equal to 1 by 2 जैने कि option number B is the correct answer बहुत अच्छा सवाल था बहुत असान सवाल था किसी को देखने का और एक तरीका भी है कैसे यहाँ पर हमाया पास देखो first second जो भी दो reflecting surface है दोनों का radius R था इस वाली में भी दोनों का radius R था और finally जो हमाया पास ऐसे बड़ा लेंस बन जाएगा उसमें भी दोनों का radius R है इस एक lens की जो भी power है वो actually हमाया पास final lens की भी power आने वाली है तो वहाँ सभी पता चल जाता है same चीज़े पता चल जाते है और आप solve कर सकते हैं तो बहुत ही आसान सवाल था लेकिन ऐसे एक और बार और पूछा गया है सवाल देखो क्या है using this information the distance between the retina and the eye lens of the eye can be estimated to be क्या चल रहा है cornea है और उसके बाद हमारे पास eye lens भी है उसके पीछे तो हमाया पास मान लो दो इस तरीके से lenses जो आपस में चिपके होगा है एक की power है 40D दूसरे की power है 20D और उससे हमें फिर image बनती है यहाँ पर retina पर ठीक है यहाँ पर हमाया पास image बनती है तो हमाया पास total power power total is equal to 40 plus 20 which is equal to 60D ओके तो यहाँ से focal length की value आजाती है f effective रहनी 1 by 60 which is equal to 100 cm upon 60 cm में अगर हम बात करें यह आजाता है हमारा 5 by 3 cm हमें क्या बोला है least converging power तो हमें अगर least converging power का use करना है actually infinite से अगर कोई raise आ रही है तो least converging power का use करते हैं अगर मानलो हमाँ पास यहाँ से images raise आ रही होती है तो हमको ज्यादा converging power का use करना पड़ता है retina पर image बनाने के लिए correct अगर infinity से आ रही है तो सबसे कम converging power का use करना पड़ता है यहाँ से कोई ray आती है तो वो actually इदर निकल जाती लेकिन और converging power लगा करके हम retina पर image बनाते है तो infinite से if u is equal to minus infinity v is at यह वाला distance जो retina वाला distance है वो हमें पता करना है पता कर सकते हैं आप क्या है formula v is equal to uf upon u plus f value क्या हो जाएगी u की value जरुदी नहीं है हमें यह सब करने की हमें सीदे सीदे पता है infinite से जब raise आती है तो वो focus पर ही गिरती है तो focus हमें पता है 5 by 3 cm तो हमाया पास retina का distance भी आजाता है distance is equal to f which is equal to 1.6667 cm b is the correct answer 5 by 3 clear है सब को सब को यह समझ मैं है कि क्यों हमने infinite वाली raise को consider किया क्योंकि उन ही को retina पर focus बनाने के लिए हमें least converging power की ज़रवत पढ़ती है अगर हमें infinite पहाड देखने है तो हम आराम से देखते हैं कोई भी चीज पढ़नी होती है तो हमें आखों पर जोर लगाना पढ़ता है इसलिए कि हम कुछ तो दवा दवा कि उसके lens को ऐसे चोड़ा करते है तो उसके converging power बढ़ती है कुछ तो होता है आपकों biology वाले स्टुटेंट्स आप हो आप साथा जानते हो कि यह चीज़े हम चलते हैं अगले सवाल पर next question a convex lens is dipped in a liquid whose refractive index is equal to the refractive index of the lens then its focal length will be क्या होगी focal length कौन बढ़ाएगा हमारे पास देखो lens काम तब करता है जब दोनों तरफ अलग-अलग medium होते हैं तो थोड़ी हमारी light bend होते है कभी इदर कभी इदर अगर दोनों तरफ refractive index ही same होगा the light bend ही नहीं करेगी सीधे-सीधे चली जाएगी यानि कि इसकी power 0 हो जाएगी power हो जाएगी 0 इसका मतलब focus कितना हो जाएगा infinite पहे आण यहां से जो rays parallel to principle axis आरही थी वह यहां पे converge नहीं करेगी infinite पे चली जाएगी मारे पास देंदब focal length विल बिकम infinite C next question देखो repeat हुआ है when a biconvex lens of glass having refractive index 1.47 is dipped in a liquid it acts as a plain sheet of glass plain sheet of glass बन गई यानि कि वो lens की तरह काम नहीं कर रही है इसका मतलब this implies that a liquid must have refractive index liquid का refractive index lens के refractive index से बराबर रहा होगा तब ही ऐसा होता है तो हमारे पास equal to that of glass option number A correct answer आ जाता है चलें आगे next टेको a plano convex lens is made of material of refractive index 1.6 the radius of curvature of the curved surface is 60 cm the focal length of the lens is पहली बार हमारे पास question आया solve कोने के लिए तो इसको 1 by f is equal to हमारे पास formula होता है n of lens divided by n of surrounding minus 1 1 upon unward minus 1 upon r2 plano convex lens plano convex तो पहले plane है फिर convex है इस दिशा में हमारी lights आ रही है ऐसे कहीं तो जारी होगी कुछ दो रहा हो values रखना आप शुरू करते है n l की value है 1.6 divided by surrounding 1 है minus 1 है यहाँ पर 1 upon r1 first reflecting surface का radius of curvature क्या है यह clean है उसकी curvature कित्ती हो जाएगी infinite पर उसमें curve ही नहीं है यह जाएगा 1 upon infinite minus 1 upon r2 r2 है यह वाला इसका radius of curvature कितना है 60 cm लेकिन हम यहाँ पर 60 cm रख सकते हैं कि जी नहीं हमारे पास sign convention के हिसाब से यह वाली दिशा positive है यहाँ पर radius point इदर है यह negative direction में हमारा है तो यहाँ पर हम value रखेंगे minus 60 cm सारी value cm में रख रहा है तो हमारे focal length भी cm में आने वाली है यहाँ पर values रखोगे तो आप जाता है 1.6 minus 1 यहाँ कि 0.6 into 1 upon 60 यह हो जाता है 1 by f यहाँ कि f is equal to 60 upon 0.6 which is equal to 600 upon 6 यहाँ कि 100 cm और answer आगया बी बहुत जादा ध्यान रखने की जरुएत है यहाँ पर हमारे पास अगर हम यहाँ पर plus 60 रखते तो हमारे पास answer आथा कि ता minus 100 cm लेकिन इनने एक भी ऐसा option ने दिया minus 100 cm का तो कोई गलती करे तो करे तो करे कैसे और दूसरी बात मैं चाहता हूँ आप वीडियो को pause करो और solve करने की कोशिश करो कि हमारा lens अगर ऐसा होता और रे अगर हमारी यहाँ से जा रही होती तो हमारी focal length कितनी आती क्या उस case में भी हमारी focal length 100 cm आती या minus 100 आती यह कुछ और हो जाता प्लीज वीडियो को pause करना, solve करना, answer को comment कर देना हम चलते नेक्स question पर focal length of a convex lens of refractive index 1.5 is 2 cm ठीक है focal length of the lens when immersed in a liquid of refractive index of 1.25 will be इस question को solve कैसे करेंगे रहे को star marked है यहाँ पर कोई हमें radius radius की value दी नहीं हुग है हम solve करते है रहे को, सबसे पहले तो हमारे पास formula करता है 1 by f is equal to nl upon ns minus 1 upon 1 upon r1 minus 1 upon r2 अब अगर हम lens को दूसरे liquid में dip कर रहे हैं तो हमारे पास सिर्फ यह values change होने वाली है यह वाली values तो सेम रहने वाली है तो हम इसको बोल देते हैं is equal to nl upon ns minus 1 into x में उसको बोल देता हूँ ठीक उसकी value जो भी है constant रहे है अब दो case है हमारे पास दोनों में focal length को लिखते है 1 upon 2 पहला case is equal to lens का refractive index है 1.5 और वो है air में तो हमारे पास value नीचाह जाएगी 1 minus 1 times x दूसरी equation है 1 by f is equal to 1.5 lens का refractive index और अब उसको एक liquid में डबा दिया है तो जो surrounding है surrounding में हम 1.25 उसका लेंगे 1.25 minus 1 times x दो equation है दोनों को divide कर दो तो हमारे पास रहेगा 1 by 2 upon 1 by f is equal to x से x कट जाएगा हमारे पास उपर बचता है 0.5 upon 0.25 upon 1.25 यानि की f upon 2 is equal to 1.25 into 2 यहां से f की value जाती है 4 into 1.25 which is equal to 5 cm option number c is the correct answer बहुत ही अच्छा स्वाल दा इसको नहीं आया है तो फेसे चला आगे देख लो हम चलते next question पर a convex lens of focal length 80 cm and a concave lens of focal length 50 cm और combined together what will be their resulting power तो हमारे पास p equivalent की value हो जाती है p1 plus p2 which is equal to 1 upon 80 plus 1 upon 50 और यहां से आप जब solve करोगे ना तो answer गलत आजाएगा क्यों गलत आजाएगा देखो हमारे पास एक convex lens है convex lens की focal length positive होती है तो 80 को तो हमने positive रख दिया लेकिन focal length concave lens की negative होगी तो हमारे पास यहां पे minus 50 हमें use करना पड़ेगा अब answer हमारा सही आएगा यह हो जाता है और यह इसको meter में रखना पड़ता है हमें तो यहां पर point लगाओ यहां पर point लगाओ यहां जाता है 1 upon 0.8 इसकी value कित्ती हो जाती है 1.25 minus 1 upon 0.5 यानिकी 2 इसकी जाती है minus 0.75 D which is option number D बहुत ही अच्छा सवाल था अगला सवाल देखते हैं two identical thin plano convex glass lenses refractive index जिनका 1.5 है each having radius of curvature 20 cm are placed with their convex surfaces contact at the center हमारे पास क्या ऐसा system है प्लेनों convex है और इस तरीके से उनको लगाया हुआ the intervening space is filled with oil of refractive index 1.7 अभी जो beach वाला हमारा वो भी एक lens बन चुका है the focal length of combination is यह बहुत ही अच्छा सवाल है अब इस combination की focal length पता करने की कोशिश करो video को pause परो solve करो solution देखते हैं पहले हमारे पास एक lens यह है दूसरा यह है इन दोनों की कुछ focal length होगी और वो दूनों की focal length बराबर होगी हमारे पास plane and convex lens है उसको इधर से लगाओ उधर से लगाओ दूनों की focal length बराबर आती है हम पहले calculate कर लेते हैं इसको अगर मैं बोलता हूँ focal length f1 है इसकी focal length f2 है इसकी focal length फिर से f1 आ जाई 1 upon f1 is equal to हमारे पास पहले वाले के लिए हम formula लगा देंगे n of lens की value है 1.5 surrounding है 1 minus 1 कर देंगे into 1 upon r1 पहली surface के लिए जो radius की value हो जाए 1 upon infinity यानि कि यह value तो हो गई 0 minus 1 upon r2 अब इसका radius कितना है radius of curvature minus 1 upon इसका radius है 20 cm लेकिन negative में है देख और raise इधर से आ रही थी इसका radius इधर कहीं होगा तो minus 20 यहां पर लगेगा और इसकी value आ जाती है 0.5 into 1 upon 20 यानि कि f1 is equal to 40 cm हमसे तो पार की टंस में काम कर लेते हैं हम पार की टंस में काम कर लेंगे तो p1 मैं इसको लिख सकता हूँ p1 is equal to 1 upon 0.4 which is equal to 2.5 diopters सबको समझाए है ना तक अब हम बात करते हैं f2 की तो 1 upon f2 is equal to n of lens refractive index of lens की value of 1.7 divided by surrounding अच्छे यहां पर आप बोलोगे कि isn't lens की surrounding में तो दूसरा कांच लगा हुआ है हम इन questions को इस तरीके से solve करते हैं कि यह तीनों lenses को आप थोड़ा थोड़ा gap पे भी मान के करोगे ना आंसर हुआ ही आने वाला होता है तो हम मान लेंगे बीच में थोड़ी सी यह है 1.7 upon 1 minus 1 multiplied by 1 upon r1 पहली surface के लिए radius इस तरफ है जो की negative में है तो जाएगा 1 upon minus 20 centimeter minus 1 upon दूसरी surface के लिए जो radius है वो positive direction में है प्लस 20 आ जाएगी है मैं पर इसकी value आ जाएगी कि रिखो 1.7 upon sorry into 2 upon 20 minus का which is equal to 7 minus 7 upon 100 अगर हम से P2 पूछी जाए P2 की value हो जाएगी 1 upon F2 in meters में करना बहुत जरूरी है पर अभी हमारी centimeter में आए थी जो भी 100 by 7 आए थी न इसकी value हो जाएगी 1 divided by minus 1 upon 7 which is equal to 7 minus 70 total power किती हो जाएगी minus 70 plus 2.5 D plus again 2.5 D देखो यहाँ पर एक दो और फिर यह 3 है P equivalent is equal to P1 plus P2 plus P1 which is equal to 2.5 plus 2.5 minus 7 यहाँ कि minus 2 diopter यहाँ से F equivalent उसकी value कितनी आजाती है 1 divided by minus 2 which is equal to minus 0.5 meter यहाँ पर minus 50 centimeter option number B is the correct answer. ऐसे ही एक और सवाल पूछा गया है A double convex lens has focal length 25 centimeter. The radius of curvature of one of the surface is double of the other. Find the radii if the refractive index of material of the lens is 1.5. तो इसको कैसे solve करो यह बहुत ही असान सवाल है Pause करो, solve करने की कोशिश करो. Solve करते हैं हमारे पास है double convex lens, जिसकी focal length है 25 centimeter तो हमाँ पास double convex है, देखो. पहली बात तो बताओ यहाँ पर एक का करवेचा जादा इसका कम है इस वाली का radius होगा r, इसका radius होगा 2r. आप उल्टा भी बना सकते हो, answer दोनों से same आने वाला है हम solve करते हैं, यहाँ पर n की value कितनी देवे है n is equal to 1.5. हमें पता करना है कि focal length हमें देवे है 1 upon 25 is equal to, formula लगाओ, n of lens 1.5 upon n of surrounding जो कि air है, minus 1 into 1 upon r1 पहली surface, मानलो इदर से light आ रहे थी, परक नहीं पड़ता है इदर से भी लाओगे, तो भी answer same आने वाल अगर इदर से light आ रहे थी, तो इसका radius positive 2r है तो 1 upon 2r, minus 1 upon, अब light रहे थी तो इसका radius negative में है यहां पर, minus r, यह हो जाता है, is equal to 1 upon 25 is equal to 0.5 into, इसकी value हो जाती है 1 upon 2r plus 2 upon 2r, यानि की 3 upon 2r यहां से r की value हो जाती है, r is equal to 25 into 3 divided by 4 which is equal to 75 by 4, इसकी value किती हो जाती है, 75 by 4 18.75 cm, तो 2r होगा, उसकी value हो जाती है, इसका 37.5 cm CMP, OPTION NUMBER D is the correct answer, अगला सवाल A plano-convex lens fits exactly into a plano-concave lens okay, बाने with the plane surfaces are parallel to each other, if lenses are made of different materials of refractive indices, µ1 and µ2, and R is the radius of curvature of the curved surface of the lenses, then the focal length of the combination is बहुत ही अच्छा सवाल है, वीडियो को पॉस्ट करके solve करने की कोशिश करो, लेकिन उससे पहले मैं आपको diagram बना के बता रहता हूँ हमारे पास इस तरीके से finally lenses होने वाले होंगे ऐसा और इस बात से फर्क नहीं पड़ता कि इन lenses को हमने किस orientation में लगाया कौन सा lens पहले लगाया, आप किसी भी केसमें निकालोगा आपको देखना, पावर सेम आने वाली है तो वीडियो को पॉस्ट करो, solve करने की कोशिश करो इस question को solve करने के लिए हमारे पास इस lens की कुछ पावर होगी उसको मैं बोल सकता हूँ, वह होगी P1, इस दूसरे lens की कुछ पावर होगी P2, और हमारे पास जो final combination होगा, उसके लिए हम क्या लेख सकते है P effective is equal to P1 plus P2 P effective क्या हो जाएगी 1 upon F effective is equal to P1 की value कितनी है, 1 upon F1 plus 1 upon F2 हमारा P2 हो जाएगा और हमारा जो lens makers formula उससे हमें 1 upon F1 ही पता चलता है तो हम एक काम करते हैं, यहीं पर values आट करना शुरू कर देते हैं देखो, इसकी value हो जाएगी यहां से हम इस तरफ आते हैं, is equal to 1 upon F1 की value हो जाएगी पहले वाले case के लिए mu1 and mu2 values है एक मिरिट plano convex lens and plano concave तो convex के लिए हमें mu1 लेना है ठीक है 1 mu1 upon 1 minus 1 into plano convex के लिए first refracting surface यहां पर है plane यहां पर आजागा 1 upon infinity minus 1 upon यहां से देखो जो second refracting surface है इस दिशा में उसके लिए इस तरफ हमारा पास r होगा यानि की minus में होगा तो यहां पर हम कर देंगे minus r ठीक अब हम आजाते हैं दूसरे वाले lens पर दूसरे वाले lens के लिए 1 upon f2 हमें पता चल जागा वो भी plus हो रहा है तो यहां पर जागा mu2 upon 1 minus 1 दूसरे वाले lens के लिए जो पहली refracting surface है उसके लिए हमाया पास radius इस तरफ negative में है तो जाएगा 1 upon minus r minus 1 upon दूसरी surface तो plane है तो वो जाएगा infinity यह value 0 है यह value 0 है यहां से हमाया पास value किया जाते है this is equal to mu1 minus 1 upon r minus mu2 minus 1 upon पर यह plus था minus r अब इन दोनों को आप add करोगे दोनों के denominator में r है यहां पर minus लगा हुआ है तो minus की वाज़े से हमारे sign change रहेगा देजाता है mu1 minus mu2 upon r यह आ गया हमारा 1 upon f effective यहां से हमारे पास f effective की value कित्या जाती है r upon mu1 minus mu2 which is option number b अब इस question को देखके सबको लगा होगा इसमें कितनी सारी calculation आने वाली आप देखो actually calculations भी बहुत आसान थी actually इसको मैं एक बहुत ही अच्छा सवाल बोलूँगा चलते हैं next question पे triple star mark question है बहुत इंट्रेस्टिंग सवाल है a concave mirror of focal length f1 is placed at a distance of d from a convex lens of focal length f2 पहले हम डागराम बनाएंगे हमाया पास ही con concave mirror of focal length sorry concave mirror f1 is placed at a distance of d from a convex lens अच्छा तो convex lens है इसकी f2 है और यहां से d distance पे हमाया पास concave mirror रखा हो है obviously हमारे neat का सवाल है तो इनका axis भी same ही होगा अलग अलग axis पे तो नहीं कराएंगे a beam of light coming from infinity and falling on this convex lens concave mirror combination returns to infinity तो हमारे पास यहां से light ray आई और फिर वो वापिस return कर जाती है infinity पे तो हमें बताना है कि वो कैसे होगा तो यह वाला distance है हमारा d अभी कैसे होगा देखो पहली बात तो यहां पे infinity से raise आ रही है इस तरीके से तो वो कहां जाएंगी इसके focus से पास होने वाली यह वाला हो जाता है हमारा f 2 अब उसके बाद यहां से raise ऐसे जाती है और मान लो हमें retrace करवाना इसको ठीक है retrace मतलब यहां से आएगी ऐसे जाएगी फिर वापिस retrace होकर कि इधर से infinity पे वापिस चले जाएगी तो अब इस concave mirror के लिए अगर यह वाला distance c के बराबर हो जाएग radius of curvature के बराबर तो यहां से देखो सारी की सारी रे उसी direction में वापिस से लिए आएगी retracing हो जाएगी तो यह distance हमारा है c तो क्या मैं लिख सकता हूँ d is equal to f2 plus c of 1 या फिर f2 कर वेचे किता होता है वो होता है 2 of f1 right तो हमारे पास यह case आजाता है जिसमें light ray ऐसे कैसे retrace हो जाती है तो d is equal to f2 plus 2 f1 कौन साब्प्शन है f2 plus 2 f1 option number c is the correct answer और यह तो अभी तक बहुत आसान था इसलिए इसको star three star mark इसलिए नहीं इसका एक और solution है क्या solution है देखो हमारे पास यहाँ पर इस तरीके से वही lens और वो setup बना दो mirror का lens का हम से क्या बोला है हमें अगर infinite से कोई ray आ रहे है और हमें question में यह नहीं लिखा है कि वो ray retrace होनी चीए यह उसमें लिखाए कि combination returns to infinity वापस infinite पर भेजना है कैसे भेजें मान लो यह जो distance d है यह distance actually f2 के बराबर हो जाता इसकी f2 की focal length के बराबर तो क्या होगा अब यह ray यहाँ से जाएगी focus पर इस तरीके से लेकिन इसका जो focus है इस वाले mirror के लिए वो क्या हो गया pole जब pole पर ray आती है तो जिस angle से आई थी उसी angle से reflect हो करके चली जाती है इस case में ray ऐसे वापस आएगी अब इस lens के लिए देखो इसका तो focus ता है focus से जब भी ray आती है तो क्या करता है वो उसको भेज देता है वो infinite पे यहाँ से फिर infinite पे चली आएगी अभी भी return to infinite हो रही है और it is not retracing जिस path से आई थी उसी path पे वापस नहीं जा रही है retracing यह भी भेज infinite पे रहा तो यह भी एक solution तो है इस case में d is equal to f2 लेकिन यहाँ पर ऐसा कोई भी option दिया हुआ नहीं है इसलिए हम इसको मार्क नहीं करेंगा है इस वाले को मार्क करके चले आएगे तो यह बहुत ही अच्छा सवाल था गलती से अच्छा होगा है इस वाले शायद ऐसा intent नहीं कर रहे थे कोई बात नहीं हम आगे चलते हैं the radius of फिर star mark the radius of curvature of a thin plano convex lens is 10 cm of curved surface and the refractive index is 1.5 if the plane surface is silvered then it behaves like a concave mirror of focal length कितना इसको कैसे solve करोगे इसको हमारे पास radius of curvature of a thin plano convex lens तो अब plano convex lens कुछ ऐसा lens रहा होगा उसमें हमने पीछे यहाँ पर mirror इस तरीके से लगा दिए इसको solve करने के लिए हम इन दोनों को अलग-अलग parts में ले लेते हैं इस तरीके से लेंगे ऐसे और फिर यहाँ पर हम इस तरीके से mirror लगा दिएगे अब यहाँ से जब भी ray आएगी एक बार इससे reflect होगे फिर दूसरी बार यहाँ से reflect होगे और फिर तीसरी बार इससे reflect हो जाएगे तो power की बात करते हैं पहली बात तो इसकी power मान लो P थे P1 इसकी power थे P2 is equal to 0 और उसके बार light ray फिर से इससे जाएगे तो हमारे पास P1 दो बार use हो रहा है P2 एक बार use हो रहा है लेकिन उसकी value है 0 ओके यहाँ पर हमारे पास P effective क्या मैं उसकी value बोल सकता हूँ P1 प्लस P0 प्लस P2 प्लस P1 यहाँ पर इसकी value है 0 इसकी value किती है जाएगे is equal to 2 times P1 2 times P1 तो अगर मुझे ये lens दो बार use करना है तो मैं क्यों ना इसको ऐसे use कर लो वैसे आप चाहो तो इसकी P1 value निकाल लो और फिर 2 से multiply कर लेना तो वही कर लो नहीं तो आप इसको equivalent भी मान सकते हो कि हमारे पास actually एक ऐसा lens रखा हुआ है क्योंकि ये वाला lens तो हम दो बार use कर लें उसको पलट के मैंने फैसे चिपका दिया बात तो वही है लेकिन मैं आपको confused नहीं करूँगा मैं इस तरीके से नहीं करूँगा अब मैं इस lens की focal length पता करना चाहता हूँ तो 1 upon F1 is equal to lens का है 1.5 upon surrounding है 1 minus 1 multiplied by 1 upon R1 इसके लिए R1 क्या होगा इधर से रहे है तो positive direction में इसका radius होगा इस तरफ और उसकी value है 1070 में तरफ 1.10 minus secondary surface उसका radius है 1 upon infinite हो जाएगा वो इस तरीके से यहां से हमाँ पास आजा जाता है 0.5 upon 10 F1 is equal to plus 20 cm okay अब हमारे पास यहां से F1 आ जुका है हमारे पास जो P effective हो चुका है वो है 2 P1 यहां पर आप values रखोगे 1 upon F effective is equal to 2 P1 की value का है 1 upon 20 cm यहां से F effective is equal to उसकी value आजाती है 10 cm option number A is the correct answer अब मुझे एक बात बताओ सब लोगे एक बात सोचे बताना अगर यहां पर infinite से इस तरीके से कोई ray आ रही होती है तो वो कहां पर जाकर के coincide करती है माल लिए हमारा principal axis है वो ray तो ऐसे आती यहां से कोई ray आती तो वो भी इदर आती इसके पीछे इस तरफ तो जाई नहीं सकती ना ray वो दर तो जाई नहीं सकती ray आनी इस तरफ है हमारे पास focus का distance आ चुका है 10 cm लेकिन sign convention के असाफ सब कौन बताएगा यह positive है या negative है incident ray तो इदर थी हमारा focus इस तरफ आ रहा है तो यह actually negative में आने वाल है तो mirror का काम यही है mirror की power as a zero है लेकिन mirror होने के कारण हमारे पास focus positive का negative side में आ जाएगा कुछ तो इस तरीके सो जाए लेकिन हमारी ray उदर नहीं जा रही है ठीक है तो यह कौन cave lens की तरह भी काम नहीं करेगा कुछ तो अलग सी चीज़ हो रही होगे तो थोड़ा complicated है इसको ऐसे ध्यान रखा अभी हमारा answer हो जाता है हम चलते है next question पर a biconvex lens has a radius of curvature of magnitude 20 cm which one of the following options best describe an image formed of an object of height 2 cm placed 30 cm from the lens बहुत ही अजीब सा simple सा question है by convex lens अब पहले तो इसके power बता कर लो 1 by f is equal to उसकी value कित्ती हो जाएगी 1.5 अच्छा n की value 1.5 है upon 1 minus 1 into 1 upon by convex lens है जिसका radius of curvature है 20 1 upon 20 minus 1 upon minus 20 यहाँ से आंसा जाएदा 0.5 upon 10 f की value हो जाती है 20 cm which one of the following option best describe the image formed of an object of height 2 cm placed at 30 cm from the lens तो हमारे पास अब पहले तो lens बनाओ lens को हम ऐसे भी बना सकते हैं यहाँ पर हमारे पास f की value है कितनी f is equal to 20 cm हमारे u की value कितनी है यहाँ पर जो object है वो 30 cm पर रखे u की value हो जाती है minus 30 f की value हो जाती है plus 20 v की value कितनी हो जाएगी uf upon u plus f u की value है minus 30 f की value है plus 20 u की value है minus 30 plus 20 तो यहाँ जाता है minus 600 upon minus 10 इसकी value हो जाती है 60 पर हमारी image बन रही है तो हमारी magnification हम क्या पता कर सकते हैं magnification की value हो जाएगी 60 upon minus 30 which is equal to minus 2 तो दोग नहीं बनेगी और यह minus का मतलब क्या हुआ कि inverted बनेगी हमारे पास आ जाता है real inverted और 2 times पड़े तयानी कि हमारा option number c is the correct answer अगले सवाल पर चलते है a converging beam of rays is incident on a diverging lens हमारे पास diverging lens है इस तरीके से और इसके अपर converging rays इस तरीके से आ रहे sorry converge हो रही है मतलब एक जगे आ रहे है diverge हो रहे है नहीं कि दूर जा रहे है चीक है having passed through the lens the rays intersect at a point 15 cm from the lens on the opposite side अभी actually जाना तो इधर चाती होंगी लेकिन diverging lens है तो उस्टों को थोड़ा दूर इस तरीके से इधर भेज दिया होगा और ये वाला distance हमें बोला ये है 15 cm if the lens is removed the point where the ray meet will move 5 cm closer to the lens तो हमारे पास यहां पर ये वाला है 5 cm the focal length of the lens is तो focal length of the lens क्या है पहली बात तो यहां पर option देखके हैं बाता चल रहा है ये दोनों option तो होई नहीं सकते हैं क्योंकि हमारे पास ये है diverging lens इसकी focal length होगी negative में या तो ये दोनों हो सकते हैं अब वो smart guessing से कौन बता रहा था यहां पर कोई value दो match नहीं कर रही नहीं तो हमारा answer हम वही देखके लगा देते हैं पर ठीक कैसे solve करते हैं इसको solve कैसे करेंगे देखको हमें बोला रहा है कि light rays अगर कुछ नहीं होता हमाँ पर lens lens तो light rays यहां पर आते हैं यानि कि यह हमारी virtual object है इस case में हमारी virtual object है virtual object और इसकी u की value क्या हो जाएगी u is equal to plus 10 cm यहां पर यह वाला distance 10 cm है light rays इस तरफ आ रही है incident ray तो यह हमारा positive direction है तो यह plus 10 cm पर focal length हमें पता करनी है image कहां बन रही है image बन रही है देखो v is equal to plus 15 cm लबा दो भाई हमारा lens वाला formula क्या है वह हो जाता है 15 is equal to plus 10 into f upon plus 10 plus f यहां से हो जाएगा हमारे पास 10 plus f is equal to 2 by 3 f 10 is equal to minus f by 3 f is equal to minus 30 cm option number c is the correct answer बहुत ही अच्छा सवाल था virtual object वाला सवाल था अगले सवाल पर चलते है a boy is trying to start a fire by focusing sunlight on a piece of paper using an equi convex lens of focal length 10 cm the diameter of sun is itna and its mean distance from the earth is itna what is the diameter of sun's image on paper paper तो हम इसको किस तरीके से solve करें मालो यहां पर हमाया पास कुछ sun है बहुत बड़ा सा और यहां पर हमाया पास lens है infinite से sun की raise आ रही है मैं बोल सकता हो मालो infinite पर हमाया पास यहां पर एक ऐसे object थी जिसका radius है आर ठीक तो फिर यहां पर कुछ image बनेगी हम लिख सकते है radius of image is equal to m times radius of object m की value क्या होती है v by u radius of image is equal to radius of object अब क्योंकि यह infinite पर है आचली infinite पर तो नहीं है कुछ हमें finite value ही दे रखे है उसको है ना mean distance from earth तो हम उसकी values रख देते है radius of image is equal to v की value कितनी है हमारी जो image बनेगी वह जरूर focus way बनेगी focus की value है 10 cm मैं यहां पर लिखूंगा 0.1 सब मैं meter में ले आँँगा v divided by u u की value कितनी है हमारे पास u की value है sun का distance है 1.5 into 10 raised to power 11 और into radius की value कितनी है 1.39 into 10 raised to power 9 अच्छे diameter है यहां पर भी मैं इसको बोल दूँगा diameter of image ओके यहां से आप इसको solve करोगे हमारे पास answer रहा था approximately 1.39 upon 1.5 into 10 raised to power 9 8 हो जाएगा 8 हो जाएगा और फिर नीचे से minus 3 meter which is approximately यहां पर option देखर के मझे लग रहा है वो 9.2 into 10 raised to power minus 4 meter यही आने वाला है इन सभी option में यही सबसे closest option देख रहा है 1.4 divided by 1.5 0.9 something आने वाला है यह इस दा correct answer चलते हैं अगले सवाल पे a body is located on a wall its image of equal size is to be obtained on a parallel wall with the help of a convex lens the lens is placed at a distance d ahead of the second wall then the required focal length will be वाल यह अच्छा सवाल है हम आपास एक ओक वाल है यहाँ पर दूसरी वाल यहाँ पर उसके सामने है इस तरीके से और हम यहाँ पर इनके बीच में लगा रहे हैं एक lens इस तरीके से अब यहाँ पर अगर हमारे पास कोई object है यहाँ से उसकी image यहाँ पर कब बनेगी। जिस वक्त ये हमारा focal हो ये हो हमारा 2F ये हमारा focal हो और ये हो हमारा 2F तो हमसे क्या बोला है कि the lens is placed at a distance d ahead of second wall तो हमारा ये वाला distance है d और हमें देख के पता चल रहा है d is equal to 2 times f d is equal to 2 times f f is equal to d by 2 option number b is the correct answer बहुत ही आसान सवाल ये सबको समझ माया है क्या हो रहा है यहां पर हमारे पास most common case है image बनाने का convex lens वाला वो बन रहा है और चलते हैं आगे a lens is placed between a source of light and a wall it forms images of area a1 and a2 on the wall for its two different position the area of the source of light is again बहुत पी अच्छा सवाल है star mark देखो इसमें हो क्या रहा हो हमारे पास दो इस तरीके से wall है मानलो यहां पर एक इस तरीके से object रख रही है source of light है उसका कुछ radius होगा है यहां पर मैं आर मान लेता हूँ अब यहां पर मैं lens अगर यहां रख दूँ और इसकी मुझे यहां पर मानलो image मिलती है यहां पर मुझे पता है यह वाला distance बढ़ा तो यहां पर कुछ magnified image मिल रही होगी ठीक है उस magnification का मानलो magnitude M है पहले जो मुझे इस तरीके से तो पहले जो मुझे इस तरीके से image मिलती है वो हो जाती है M times R दूसरे case में क्या होगा मैं इस lens को यहां पर ले आऊँगा इस तरीके से दूसरे case में मुझे जो image मिलेगी वो exactly इसका ulti वाली situation हो जाएगी है न यह वाले distance को अगर आप यह वाले distance से बराबर कर दोगे तो हमाया पास image और object की positions तो बराबर है तो हमेशा हमें फिर से image मिलेगी लेकिन इस बार जो image मिलेगी वो बनेगा उसका radius होगा R divided by M Magnification का सिर्फ magnitude की अगर हम बात करें तो अब हमें पता करना है कि पहली बार हमाया पास area इसके कारण आता है A1 इसके कारण आता है area A2 और यहां पे कुछ इसका area है A यहाँ पर इसका कुछ है area A इसकी वज़े से हमारे पास area आता है A2 इसके कारण हमारे पास area आता है A1 और हमें पता है कि area radius के square के proportional होता है क्या मैं यहाँ पर लिख सकता हूँ this is proportional to under root of area under root of area यह भी under root of area है ओके अब हम क्या करेंगे देखो यहाँ पर मैं लिख सता हूँ एक पर r square is equal to r square इसको मैं अच्छे दोनों को multiply करेंगा तो आप यहाँ पर हमारे पास हो जाता है r square is equal to r square इसको मैं लिख दूँगा r square is equal to r by m into m r proportionality constant हमारे पास same रहेगा तो यहाँ पर इस तरफ आजाएगा यह a under root का square is equal to इस तरफ आजाएगा यह r by m हमारे a2 के proportional है यह है हमारे a1 के proportion इससे हमाँ पास a की value जाती है under root of a1 a2 option number a is the correct answer इसमें होता क्या है यह basically वही वाला यह experiment भी आप लो करते हो हमारे पास एक इस तरह किसे दो wall होती है एक तरफ object होती है अब lens को move करते हो और हमें दो बार sharp image मिलती है पहली बार इस तरफ मिलती है तो इस तरह हमें enlarged image मिलने वाली है बाद में यहाँ पर आ जाता है lens तो हमें diminished image मिलती है यह बहुत ही common experiment भी कराया जाता है स्कूल में उसी पर बेस एक question है next question देखते है a luminous object is placed at a distance of 30 cm from the convex lens of focal length 20 cm यह 30-20 वाले ना बहुत बार आते हैं cases इनकी solution आपको याद होने चीह कितने पे बनने वाली image हमारी on the other side of the lens at what distance from the lens a convex mirror of radius of curvature 10 cm be placed in order to have an upright image of the object coinciding with itself कैसे solve पर होगे इसको देखो सबसे पहले तो इसमें हम diagram बनाएंगे diagram के बेना यह कर पाना बड़ा मुश्किल है सबसे पहले एक luminous object is placed at a distance of 30 cm पहले तो यह है हमारी luminous object placed at a distance of 30 cm from a convex lens of focal length 20 cm यह हमारा convex lens है जिसकी focal length ही 20 f यह दिर भी f रही होगी और यह वाला distance है हमारा 30 यह वाला distance है 20 image बनाओ पहले तो कहां बनी होगी यहां से ray ऐसे गई होगी ऐसे गई होगी ऐसे गई होगी यहां कहीं हमारी enlarged image बनी है अब हमसे पूछा क्या गया है यह f था अच्छा f यह था हमारा 2 f हो जाएगा इसका और यहां पे कहीं 2 f और infinity के बीच में कहीं पे हमारी image बनी है on the other side of the lens at what distance from the lens a convex mirror of radius of curvature 10 cm be placed in order to have an upright image of the object coinciding with it वहाथ ही अजीब सा सवाल है क्यासे होगा यहां पर देखो हमें इस तरीके से अब mirror रखना है कौन सा mirror है? convex mirror यहां से फिर से हमारा पास इसी के ओपर image बन जाए अब यह थोड़ा अजीब सा इसलिए है क्योंकि मान लो यहां से अगर रे गई है तो वो वापस इदर तो नहीं आने वाली मतलब जाएगी तो इदर आएगी कहां इस lens में तो नहीं आ रही है पिर मान लो यहां पर हमारा यह lens भी बड़ा है तो फिर शायद वापस इदर आ जाए तो solve कैसे करोगे इस question को यह हमारा distance है 30 हमारे पास यहां पर image बनती है 60 पर कहां पर बनती है 60 पर बहुत ही common values है 20, 30, 60 इनको तो आपको याद होगा आपने solve करके बहुत जगे solve कर लिए होगी मालनो हमारी image आ गई है 60 पर अब हम कहां पर इस तरीके से mirror रखते हैं हमारे पास फिर इससे image आनी चाहिए इस तरफ इसका simple वाला version मना है हम यहां पर हमारा पास object है इससे ऐसे गई होगी यहां पर इस तरीके से image आई होगी और यह वाला distance है 60 cm हम यहां पर इस तरीके से एक convex mirror रख देंगे कि light फिर से retrace होने लग जाए अगर इसको retrace होना है इसका मतलब यह वाला जो distance है यह होना चाहिए radius of curvature के पराबर यह वाला distance होना चाहिए radius of curvature के पराबर this is our radius of curvature के value है 10 cm कभी हमाया पास retrace होने वाली है यह वाला option हमाया पास कितना बचता है अपने अब यह होता है 60 minus R which is equal to 50 cm तो हमारा answer क्या है option number C हमारा answer हो जाता है थोड़ा जीप से सवाल है यह पर ऐसे यह और इसी के साथ हमने सारे के सारे lens और mirror वाले questions भी solve कर लिए है आप चलते हम next topic पर कि क्रोमाटिक अब्रेशन प्रोमाटिक अब्रेशन क्या होता है हमारे पास कि लेंस में कुछ जो डिफेक्ट्स आते हैं क्या होता है हर एक wavelength के लिए refractive index अलग-अलग हो जाता है हमारी जो white light होती है वो P I B G Y O R इन सभी रंगों की wavelength से मिलकर के बनी होती है अब हमाँ पास है कि कोची फॉर्मला के बलता है कि किसी भी मीडियम में जो refractive index होता है वो इस तरीके से वेरी करता है अगर lived up बढ़ता होगे तो refractive index की value कम हो जाएगी राइट तो यहां पर हमाँ विप्ग्योर में रेट की wavelength सबसे बड़ी होती है इसकी frequency सबसे जादा होती है हम अगर इस तरफ जाते हैं वेवलेंथ बढ़ती है frequency कम होती है और इसी लिए हमारा जो bending होती है वो ज्यादा होने लगते इसको हमेशे इस तरीके से याद रखना किसकी energy जादा होती है रेड और ब्लू वाले में रेड और वालेट में वालेट की energy जादा होती है और इसलिए वो ज्यादा मुड़ जाती है हमारे पास अगर lens होगा इस तरीके सब्सक्राइब अगर हमारे पास इस तरीके से प्रिज्म है यहां पे आप देखोगे रेड वाला कम मुड़ेगा प हमेशे ऐसे आद रखना blues ज्यादा मुड़ जाते हैं रेड थोड़ा कम मुड़ते हैं अब हमारे पास मालों यहां से ऐसे white rays आ रही थी तो यहां पर purple वाली तो इधर आ जाती है उनके लिए focal length कुछ और है red वाली यहां तक आती है उनके लिए focal length कुछ और है इतना ज्याद ठीक है focal length में कितना difference है और इसके बीच में कहीं mean value होगी उसको हम बोल देते हैं कि वो हमारा mean focal length है या फिर आप वो yellow वाले की focal length मान सकते हो एचली देखोगे तो यहां पर विब्ग्योर के बीच में G आता है लेकिन mean हम निकालते हैं yellow से ठीक है क्यों हता उसकी detail में में जान कि हम सीधे straight कुछ होता ही नहीं तो यह light फिर disperse से होती ही नहीं वो straight ही जाते है पहले तो light को थोड़ा सा bend भी होना है और उसके बाद हमें देखना है कि वो कितना जादा आपस में ऐसे diverge हो गई है अलग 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 तो हम इसको delta f by f से define किया जाता है और यह delta f इतना होता है कि उसको हम कई बाद df by f भी लिख सकते हैं सेम चीज़ अगर हमें prism के लिए करनी है थिं प्रिस्म के लिए यहाँ पर हमारे पास देखो यहाँ पर हम क्या करते है focus हो यहां पर देविएशन ए रट का कुछ डेविएशन है वालेट का कुछ डेविएशन और फिर क थीटा डिवाइड बाइड डिल्टा मीम थीटा की वैल्यू कित्त ही आजाती है वो एन्वी माइनस वन अपॉन इंटु ए होता है यहां पर वो सब चीज़ें भी हम देखेंगे कहां से फॉर्मुला आता है लेकिन इसको आप डिराइड करोगे तो एन्वी माइनस एन आर डि इस मेजर्ड फर वाइलेड ग्रीन एंड रेड कलास बहुत अच्छे इट इस रेस्पेक्टिवली अब हमें पता है कि फोकल लेंथ वाइलेड के लिए सबसे कम होगी वालेड सबसे जादा मुड जाती है कि यह हमारा लेंस है तो हमारी वाइलेड इदर आ जाएगी यहोग और सबसे करेक्ट आंसर आगें रिपीट होगा सवाल देखो अभी यह वाला कितनी बार रिपीट होते हैं इफ एफ एंड एफ एफ और फोकल लेंस ऑफ एक कॉन्वेक्स लेंस और वाइलेड रेड लाइट रस्पेक्टिवली और एफ वी कैपिटल और फोकल लेंस अफ पूर जाती है रेड कम उड़ती है हम लिख सकते है एफ आर इस मोर देन फ वी चीच अब देखते कॉन केव की लिए क्या होगा कॉन्केव लेंस इस तरीके से होगा यहां पर हम देखेंगे कि हमारी रे ऐसे आ रहे होगी वाइलेट तो जादा मुड़ जाएगी ठीक है रेड यहां पर भी कम मुड़ेगी तो रेड के लिए फोकल पॉइंट यहां होगा वाइलेट के लिए यहां पर होगा लेकिन यहा पर हमारा जो sign convention के हिसाब से हमारे पास distance में तो FV छोटा है लेकिन अगर हम बात करें तो FV की value मान लो हो गई minus 5 cm और FR की value हो गई minus 6 cm magnitude में red की focal length बड़ी है लेकिन ऐसे आप देखो साइन के साथ minus plus यहां पर हमें देखता है कि FR छोटी है माइनस 6 माइनस 5 से छोटा होता है यहां पर थोड़ा सा उल्टा हो गया तो हमारे पास option कौन से हो जाता है यहां पर हमारे पास option number A correct answer हो जाता है तो ऐसे हैं सवाल next question देखते है फोकल लेंथ for a convex lens will be maximum for किसके लिए होगी बताओ V I B G Y O R हमें पता है कि हमारे convex lens में इस तरीके से red सबसे कम मुड़ती है violet सबसे जादा मुड़ जाती है तो focal length red के लिए सबसे जादा होने वाली है next question देखते है an achromatic combination of lenses is formed by joining अब यह आ गया तरीकी सवाल पहली बात तो इसका आप याद भी रख सकते हों कि हमारे पास हमेशा chromatic abrasion होगा अगर हमारे पास एक single lens है तो white light आएगी और इस तरीके से अलग-अलग में वह बिखर जाएगी तो क्या करते हैं इस तरीके से combination मनाते है वह उनको फिर से हमारे पास हम लिख सकते हैं कि 1 upon f equivalent जो कि हमारी equivalent power हो जाएगी डायोप्तर में is equal to p1 plus p2 तो p1 plus p2 यह नही 1 upon f1 plus 1 upon f2 यह हमारे पास equivalent power का formula आ गया अब इसको हम differentiate कर देते हैं इसको differentiate करो किसके respect में करोगे उनी focal length के respect में कर दो जो जाएगा minus 1 upon f equivalent का square into df equivalent is equal to minus 1 upon f1 का square into df1 plus minus 1 upon f2 का square into df2 यहां पर minus से minus से minus सारे cancel out होगा है अब आपास देखो values के बचते हैं अब मैं इसको थोड़ा rearrange करता हूँ यहां पर नीचे जो f का square है उसमें से दोनों को अलग-अलग कर दो ते हो जाएगा 1 upon f equivalent multiplied by df equivalent upon f equivalent is equal to 1 upon f1 df1 upon f1 plus 1 upon f2 df2 upon f2 और यहां पर आप देख सकते हो जो df upon f होता है वो क्या होता है dispersive power omega right यह omega 1 है यह omega 2 है यह हमारी omega equivalent है हमें चाहिए कि कोई भी chromatic abrasion ना हो एक chromatic चाहिए है तो omega equivalent की value 0 होनी चाहिए ऐसे मैं यहां पर लिख देता हूँ this is omega equivalent upon f equivalent is equal to omega 1 upon f1 plus omega 2 upon f2 इसकी value हम 0 कर देंगे और एक chromatic यहां पर हमें पास दो lenses है उनके combination इस तरीके से बिठाओ कि हमें equivalent focal length भी मिल जाए और उनके materials इस तरीके से select करो कि हमें इस तरीके से equivalent जो हमारा dispersion हो उसका था जो भी फैल जा रही थी वह रेस वह भी 0 आ जाए इस तरीके से हम solve का सकते हो इसके लिए हमें एक convex और एक concave lens लेना पड़ता है answer is c और इसकी value 0 होने के लिए इनमें से 1 को तो minus होना ही पड़ेगा इनमें से 1 को तो minus होना ही पड़ेगा a beam of light composed of red and green rays is incident obliquely at a point on the face of rectangular glass slab यह है हमारी rectangular glass slab इस पर directly नहीं आ रही है oblique आ रही है तरीके से हमाँ पास एक white ray आ रही है beam of light when the coming out of the opposite parallel face the red and green rays emerge from अब देखो सबसे कम कौन bend करता है सबसे कम bend होती है red इस तरीके से red बिलाएगी और फिर वापस parallel हो जाती है हमाँ पास slab से raise निकलती है फिर से parallel हो जाती है दूसरी हमाँ पास green थोड़ा जादा bend होगी और लेकिन वो भी parallel हो जाएगी अगर हमारे पास purple होती तो वो ऐसे आती में भी और फिर वो भी इस तरीके से parallel हो जाती तो इन में से option कौन सा वाला सही है when coming out on the opposite parallel face the red and green rays emerge from one point propagating in the same direction देखो यह red और green एक point से तो emerge नहीं हो रही है तो दो अलग-अलग points से निकल रही है यह वाला option हमारा नहीं है two points propagating in two different non parallel direction देखो यह two points से निकल रही है लेकिन parallel direction में जा रही है तो यह भी हमारा option नहीं है two points propagating in two different parallel direction तो हाँ यहां से two points आ रही है दो parallel direction में आ रही है तो हमारा actually option number c correct हो जाएगा one point one point से तो निकल रही है हमें दिख रहा है अलग-अलग points से वो निकल रही है तो हमारा answer c correct हो जाएगा इसके साथ हमने सारे के सारे question solve कर लिए अब आते हैं next topic पे prism कोई भी refracting दो refracting surface अगर किसी angle पर होती है तो वो हमारी prism हो जाती है और ज़रूरी नहीं है कि हो मैं इस तरीके से triangle जैसा ही हो सकता है हमारे पास इस तरीके से अगर एक slab है लेकिन मेरी light यहां से enter करती है और फिर इस तरीके से निकल जाती है तो यह वाला section देखो इसके लिए एक prism की तरह काम करता तो prism इस तरीके से device का दिखना ज़रूरी है निए device मतलब object का प्रिम में हमारे पास कुछ चीजें होती है जो में ध्यान रखना पड़ेगा सबसे पहली बात तो अगर ऐसा प्रिम है तो इसमें एक reflecting angle होगा refracting angle यानि कि इस angle के through यह को यह जो side है और यह जो side है जिन दोनों पर refracting angle हो रहा है उन दोनों को contain करने वाला एंगल ही refracting angle होता है इसको refracting angle नहीं बोल सकते है अगर मानलों कोई light यहां से आ करके इस तरीके से निकल रहे होती है उस case में यह हमारा refracting angle हो जाता है तो refracting angle पर ध्यान देने उसके बाद हम geometry से यहां पर देख सकते हैं कि यहां पर ज पहला सबसे important formula है दूसरा formula है deviation का अब deviation कौन सा है इसे जा रही थी लेकिन अब यह जा रही है इस दिशा में यह थोड़ा सा ऐसे deviate हो गई है वह होता हमारा angle of deviation जिसकी value होती है i plus e minus a यह भी काफी important formula है इन दोनों से ही maximum सारे questions solve हो जाते हैं और एक और यह वाला formula भी है deviation की value maximum कब होगे deviation की value maximum तब होगी कि जब या तो हमारा angle of emergence की value 90 degree हो जाए और उस वक्छ ना कुछ यहां से angle of incidence रहा होगा तो light ray ऐसे गई होगी तो जिस वक्त हमारा angle of emergence की value 90 होती है उस वक्त deviation maximum हो सकता है या फिर light को मैं उल्टा भी भेज सकता हूँ अगर मैं light को इस दिशा में भेजू तो light फिर से वही path को retrace करेगी इस case में क्या होता है हमारा यह angle of incidence बन जाएगा यह हमारा angle of emergence बन जाएगा या तो i की value या फिर e की value 90 degree होगी तो हमें maximum deviation उस वक्त मिलेगा minimum deviation के लिए मान लो light ray ऐसे जा रही है और ऐसे जा रही है अगर इस direction में light जा रही थी तो मैं इसको retrace भी कर सकता हूँ तो उस case में i और e बराबर होता है तब हमारे पास deviation की value minimum होते है minimum deviation का use करके हम एक और चीज का पता लगाते है क्या यहां पर हमाँ पास एक यह formula है जो कि बहुत ज़्यादा important है इससे बहुत सारे सवाल नीट में पूछे गया है refractive index n की value होती है sign of delta minimum plus a by 2 divided by sign of a by 2 यहां पर delta minimum experimentally पता किया जाता है जिस भी तरीके से पता किया जाता है यह होता है हमारा refracting angle of the prism इस तरीके से formalize को याद कर लो बहुत सारे सवाल इससे आते हैं हम और अगर हमारा prism thin prism thin prism का मतलब क्या होगा यह चो angle A होता है उसकी value 5 degree के आसपास या उससे बहुत ही छोटी value है तो हमारे पास जो deviation है इस तरीके सर्म deviation check कर सकते है तो thin prism पर भी भूसा है सवाला है यहाँ पर एक ही value हम रखेंगे radians में delta भी radian में आजाएगा अगर यह degree में है तो यह भी degree में आजाएगा n यहाँ पर refracting index of the prism होता है यह thin prism के लिए यह वाला formula valid है questions solve करना शुरू करते हैं पहला सवाल star mark the refractive index of the material of a prism is root 2 and the angle of prism is 30 degree one of the two refracting surfaces of the prism is made mirror inverse by silver coating तो हमारे पास इस तरीके से एक prism होगा जिसका angle 30 degree है अब जिब 30 degree लिखा है तो आप diagram इस तरीके से बनाए 30 degree के आसपास रहे भी और इसमें एक side को हमने silver कर दिया है तो यह mirror बन गया इस तरीके से a beam of monochromatic light entering the prism from the other face will retrace its path after reflection from the silver surface if its angle of incidence on the prism is तो हमारे पास यहां से कोई light ray आती है यहां पर थोड़ी reflect होगी और यहां पर फिर से retrace कर लेगी अपने reflect होके वापस इस तरीके से आ जाए तो इसमें angle of incidence पता करना हमें Angle of incidence है कौन सा, पहले तो light की ray बनाओ, light की ray कहा गई, हमारी light ray यहाँ से तो इस तरीके से आई होगी और इधर कहीं ऐसे गई होगी, पहले इधर गई होगी, फिर इधर गई होगी, फिर वापस reflect होके आई होगी, और फिर इधर आई होगी, नॉर्मल बनाओ, यहाँ पर normal बना अब दूसरी सर्फेस पे, हमारे पास एक होता है, आर तू, आना, angle of reflection वहाँ, यहाँ पर जो reflect होने के लिए, जो incident light होती है, दूसरे पर, तो हमारे पास पहली equation क्या है, पहली equation हमारे पास होती है, आर वन प्लस, आर टू, इस एक्वल टू, यहाँ पर हमें दिया हुआ है, क इसका मतलब, यहाँ पर जो R2 है, इस सर्फेस की normal से, और incident ray के बीच में जो angle है, उसकी value हो जाएगी, 0, यहाँ से हम लिखते हैंगे, R2 की value तो है, 0, इसे हमें R1 की value पता चलते है, R1 is equal to A, which is equal to 30 degree, अब हमारे पास R1 आ गया, और यहाँ पर आई हमें पता करना है, बहुत ह इस संपल सी calculation आप हम लगा देंगे, स्नेल स्लो, हमारे पास स्नेल स्लो क्या हो जाता है, स्नेल स्लो के साप से जाएगा, 1 sin i is equal to root 2, sin i is equal to root 2, sin 30 की value होती है, 1 by 2, इसकी value हो जाएगी, 1 by root 2, यानि की i is equal to 45 degree, 45 degree का angle of incidence ना है, answer हमारा option नमबर B है, बहुत ही अच्छा सवाल था, बहुत ही simple सवाल था, calculations भी आसान थे, same concept repeat हुए, देखते है, the refractive index of material of a prism is root 2 and its refracting angle is 30 degree, one of the refracting surface of the prism is made a mirror inverse, beam of monochromatic light enters a prism from the mirrored surface of if its angle of incidence of the prism is 45 degrees का answer रहने वाला है, exactly same सवाल है, ये आया था, 2018 में, 2004 में, 1992 में, तो अच्छा concept है, बार बार repeat होता है, शायद भी से repeat होजाए, हम चलते हैं अगले सवाल पर, the angle of a prism is a, one of its refracting surface is silver, फिर से silver कल दी, light ray falling at an angle of incidence 2a, on the first surface, returns back through the same path, after suffering reflection at the silver surface, the refractive index mu of the prism is, again, exactly same concept, लेकिन इसमें चीज हम से दूसरी पूछ लिया है, तो पहले हम एक prism बनाएंगे, ये है हमारा prism, इस तरीके से, इसका यहाँ पर angle है a, और इसको हमने इस तरीके से कर दिया है, silver, यहाँ पर एक light ray ऐसे गई होगी, इदर जाके इदर आई होगी, या यह इदर से कहीं ऐसे गई होगी, ऐसे, normal बनाओ, इस point पर normal, यह होता है हमारा angle of incidence, यह हो जाएगा हमारा r1, r2 की value य यानि की r1 equal to a आगया, अब हम लगा देंगे snail's law, तो 1 into sine i, इस point पर लगा रहे है हम snail's law, इस बाहर वाला medium का refractive index है, 1, यहाँ का refractive index है, mu, उसकी value mu लिखे न, is equal to mu times sine of r1, sine r1 की value क्या हो जाएगी, sine r1 की value हो जाएगी a, यहाँ पर मैं लेख सकता हूं, sine of a, यहाँ से हमारे पास, यह पुछाएग, the refractive index mu, refractive index की value कितनी है, mu is equal to sine i divided by sine a, अच्छा हमें बोला है, angle of incidence is 2a, तो क्या मैं इसको लिख सकता हूं, sine of 2a upon sine a, अब sine 2 theta का formula क्या होता है, 2 sine theta, cos theta, इसको मैं expand कर दूँगा, इसकी value हो जाएगी, 2 sine a, cos a, upon sine a, और यहाँ से sine a से sine a कट जाएगा, हमारे mu की value हो जाएगी, 2 times cos a, option number b is the correct answer, बहुत ही simple सवाल था, और अब हम चलते हैं, नेक्स्ट क्टेशन पहें, a beam of light consisting of red, green and blue colors is incident on a right angle prism, the refractive index of the material of the prism for the above red, green and blue wavelengths is 1.39, 1.44 and 1.47 respectively, the prism will separate all the three colors, will not separate all the three colors, separate the colors, red, blue, separate blue color part from the red and green, यहाँ पर हो क्या रहा होगा, यहाँ पर हो रहा है, total internal reflection, कैसे हो रहा है, यहाँ से blue ray आई होगी, और इस तरीके से, अब blue ray के लिए कुछ यह angle of incidence बन जाता है, अगर यह angle of incidence, critical angle से ज्यादा है, तो हमाँ पास total internal reflection हो जाएगा, इस तरीके से रही नीच आजाएगी, ओके, अब यहाँ पर देखो, अगर यह वाला angle है, 45 degree, यह कितना हो जाता है, यह वाला angle भी हो जाता है, 45 degree, सारे angle 45 degree हो जाते हैं, ओके, अब हमारा critical angle छोटा होता है, अगर refractive index ज्यादा होता है, तो इन सभी में refractive index, blue, green, red में, सबस्यादा refractive index किसके लिए होगा, blue के लिए हमें पता है, सबस्यादा refractive index होता है, blue सबस्यादा bend करती है, यह चीज़ा हमने देखी थी, तो अगर इनमें से सिर्फ एक light को separate होना है, अगर सिर्फ एक light को separate होना है, तो वह वाली light, blue होने वाली है, तो इसमें तो ऐसा कोई option है, smartly guess करके mark कर नहीं सकते हैं, एक बार चेक कर लेते हैं, कि यहाँ पर critical angle की value कितनी आती है, ठीक है, angle 45 degree है, तो refractive index कितना होना चाहिए, हम यहाँ पर लिखेंगे, इस point पर, light ray ऐसे होगी, और मान लोग critical angle होता, तो 90 degree पर इस तरीके से emerge कर जाती, यह है हमारा 45 degree, हम लिखेंगे, n sin 45 degree is equal to 1 sin 90 degree, अगर n की value से जादा हो जाएगी, तो हमारे पास total internal reflection हो जाएगा, यहाँ पर n की value आजाती है, root 2, if n is more than root 2 और equal to root 2, हमें मिल जाता है, total internal reflection, equal to नहीं आएगा, sorry, यहाँ पर, तो if n is more than 1.414 something, हमारे पास total internal reflection हो जाएगा, देखों, यहाँ पर कौन सी values 1.414 से जादा है, 1.414 से जादा यह है, और यह है, तो हमारे पास green और blue separate हो जाएगी, ठीक है, तो green और blue separate हो जाएगी, तो separate the red color part, from the green and blue colors, हमारा answer हो जाएगा, C, यहाँ पर हमारी red नीचे निकल जाएगी, green इस तरफ आजाएगी, और blue भी इस तरफ आजाएगी, यह finally होने वाले, चलते हैं अगले सवाल पर, the refractive index of the material of the prism is root 3, then the angle of minimum deviation of the prism is, यहाँ बहुत ही सीदे-सीदे formula based question है, देखो formula क्या है, हमारा पास होता है, n is equal to sine of a plus delta minimum divided by 2, divided by sine of a by 2, तो यहाँ पर हमें एक ही value दी ही नहीं हुए है, refracting angle तो prism का दिया हुए ही नहीं हुआ है, इसका मतलब हम मान लेंगे कि हमारा पास वो equilateral triangle, और symmetric वाला है, तो एक ही value हम assume कर लेंगे, 60 degree, ओके, value रखना शुरू करते हैं, हमारा पास यह आ जाता है, root 3 into sine 60 by 2 is equal to sine of a plus delta minimum divided by 2, sine 60 by 2 यानि कि sine 30, sine 30 केतना होता है, 1 by 2 यह हो जाता है, root 3 by 2 is equal to sine of a plus delta minimum by 2, अब sine, किस angle के sine के value root 3 by 2 होती है, वो तहा हमारा 60 degree, यानि यह अंदर वाली value की जरूर 60 degree रही होगी, तो 60 degree is equal to a की value भी 60 degree है, plus delta minimum हमें पता करना है, divided by 2 यहाँ पर आ जाता है, 2 स्थरफ multiply होगा, यहाँ पर delta minimum की value आ जाएगी, फिर से 60 degree, option number C is the correct answer, आगे चलते हैं, next question पर, the angle of incidence for a ray of light, at a refracting surface of prism is 45 degree, the angle of prism is 60 degree, if the ray suffers minimum deviation through the prism, the angle of minimum deviation, and refractive index of the material of the prism are, क्या values हैं, हमें कैसे पता करेंगे, देखो, हमारे पास इस तरीके से कोई prism है, और minimum deviation हो रहा है, हमारे पास, ठीक है, minimum deviation की condition क्या होती है, I is equal to E होता है, for minimum deviation, आई की value हमें देए है, 45 degree, यहाँ से हमारे पास light इस तरीके साही होगी, ऐसे गई होगी, और फिर इस तरफ निकल गई होगी, यह है हमारा एक normal, यह angle 45 degree है, और यह वाला angle भी 45 degree, okay, angle of prism की value है, 60 degree, अच्छे एक बात बताओ, अकर यह 45 degree है, यह भी 45 degree है, यहाँ पर हमें symmetry से दिख रहा है, कि इस side जो R1 और R2 होंगे, वो दोनों भी बराबर आ जाएंगे, right, R1 is equal to R2 होगा, साथ में हम यह भी जानते हैं, कि A is equal to R1 plus R2 होता है, right, और दोनों की value बराबर है, A की value दी हुई है, हमें 60 degree, angle of prism is 60 degree, यहाँ से हमें पता चल जाता है, R1 is equal to R2 is equal to 30 degree, बहुत simple, अब यहाँ पर लगा दो, अब snail slot, इससे हमाँ पास कुछ reflecting index आजाएगा, क्या आजाएगा, 1 into sin 45, is equal to N into sin of 30 degree, sin 45, 1 by root 2 होता है, is equal to N, sin 30 की value किती होती है, 1 by 2, N की value आजाती है, यहाँ से root 2, पहला answer हमारा आ गया है, और दूसरी चीज़ क्या पता करनी है हमें, the angle of minimum deviation, okay, angle of minimum deviation, इस वक्त हमारे पास, minimum deviation ही हो रहा है, फिक है तो इस वक्त हमें, पता कर लेना है कि, deviation कितना है, delta की value क्यों होती है, delta की value होती है, I plus E minus A, I की value है, देखो यहाँ पर I था 45, EB था 45, E की value है 60 degree, तो 45 plus 45 minus 60, delta की value किती है आजाती है, 90 minus 60 is equal to 30 degree, तो हमारे answer हो जाएंगे, root 2 and 30 degree, root 2 and 30 degree, option number B, is the correct answer, वैसे हमारे पास, यह तो यह हो सकता था, यह दोनों तो answer हो रही नहीं सकते, कभी भी N की value 1 by root 2, नहीं हो सकती है, 1 से छोटा N की value नहीं हो सकती है, चलते हैं, next question पर, the refracting angle of a prism is A, and refracting index of the material of the prism is, cot A by 2, cot A by 2 जैसे इनने बोला, यह देखते हैं हमें समझ में आगया, कि हमें कुछ तो minimum deviation वाला formula लगाना है, तभी इस तरह की कुछ तो term है, the angle of minimum deviation is, तो minimum deviation का सीरे सीरे हम formula लगाएंगे, n is equal to sin of delta minimum plus A divided by 2 upon sin of A by, okay, n की value कितनी है, refractive index उसकी value दे रखे हमें, cot A by, cot A by 2 क्या होता है, cot A by 2 होता है, sin A by 2 upon cos A by 2 तो 10 होता है, यह हो जाता है, cos A by 2 upon sin of A by 2, सब को यह जीजिए, यहां से, sin A by 2 से, sin A by 2 हमारा cancel हो जाएगा, और हमारा पास value क्या हो जाएगी, sin of delta minimum plus A divided by 2 is equal to cos of A by, अच्छा, cos theta को क्या मैं लिख सकता हूँ, sin of 90 minus theta, इसको मैं लिख दूँगा, sin of 90 minus A by 2, अब देखो, sin के अंदर वाली terms, बराबर होनी चाहिए, यहां से जाएगा, delta minimum plus A divided by 2, is equal to 90 minus A by 2, यहां से जाएगा, delta minimum is equal to, delta minimum by 2 is equal to 90 minus A, 90 minus A, यानि की, delta minimum is equal to 180 minus 2A, option is, A is our correct answer, यह direct थोड़ा mathematical सवाल होगा, इसमें ज्यादा physics से अतना concept नहीं लग रहा है, एक बस हमारे पास formula था, उसके बाद पूरा का पूरा mathematics है, देखकर गड़ा लगता है, एक court आगया, अचानक से क्या हो गया, लेकिन अच्छली उतनी complicated भी calculations नहीं थी, चलते हैं next question पे, for the angle of minimum deviation of a prism, to be equal to its refracting angle, the prism must be made of a material, whose refractive index lies between, भीन बहुत सारे options है, सबसे पहली बात, तो हमारे पास formula क्या है, n is equal to sine of delta minimum, plus a divided by 2, upon sine of a by 2, सबसे पहले हमने formula लिग गया, अपके बोले, angle of minimum deviation, to be equal to its refracting angle, यानि कि delta minimum की value, a के बराबर है, यहाँ पर यह हमारे पास क्या हो जाएगा, sine of 2 times a by 2, अब देखो, यह है हमारे पास sine of 2 theta, इसको मैं क्या लिख सकता हूँ, 2 sine theta cos theta, इसकी value हो जाएगी, 2 sine a by 2, cos a by 2, divided by sine of a by 2, हमने सीधे-सीधे, sine 2 theta को expand कर दिया, इस तरीके से, और यहाँ पर हमारी कुछ e से, cancel out हो जाएगी, और n की value के दिया जाती है, n is equal to 2 cos a by, अच्छा, अभी भी हमारी solution निकला नहीं है, हमारा answer आया नहीं है, हमें क्या पता करना है, हमारे पास, देखो, हमारे पास, angle of incidence, for minimum deviation, i is equal to e होता है, और हमारे पास, जो minimum, हमारे deviation की value होती है, i plus e minus a, यहाँ से delta की value हो जाएगी, 2i minus a, और delta की value भी, हमें बोला हुआ है, कि इसकी value a के बराबर होनी चीए, तो यहाँ से हो जाता है, 2i is equal to 2a, या फिर i is equal to a, अब angle of incidence की, maximum value कितनी हो सकती है, angle of incidence की maximum value हो सकती है, 0 से 90 degree जाता है, हमारा angle of incidence, यहाँ पर हमारी value कहां से कहां तक जाएगी, i की value 0 से 90 degree जा सकती है, तो a by 2 की value कहां से कहां तक जा सकती है, a by 2 की value जा सकती है, 0 से 45 degree तक, i lies between 0 and 90 degree, इसका मतलब i is equal to a था, और a by 2 की value हो जाएगी, a by 2 की range जा जाएगी, 45 degree से 0 degree तक, अब अगर यह वाली value 0 से 45 degree तक है, तो n की value कहां से कहां तक vary कर सकती है, n की value जा सकती है, 2 cos 45 degree से लेकर के, 2 cos 0 degree तक, अच्छा cos 0 की value तो हो जाती है 1, तो maximum value, n की maximum value आ जाएगी 2, और अब इसकी value अगर मैं अंदर वाले की 45 degree रखूँगा, तो इसकी value हो जाती है 1 by root 2, और ये 2 है, तो multiply हो करके हमाँ पाँ जाता है, root 2 से 2 के बीच में, हमारा n की value होनी चाहिए, तो हमारा answer जाता है, b lies between 2 and root 2, तो इस तरीके से हमें question solve करना लाएग, चलते हैं अगले सवाल पर, angle of deviation delta by a prism, refractive index mu, and supposing the angle of prism a to be small, can be given by, ये है, सीदे सीदे formula based question, thin prism के लिए हमारा जो deviation होता, इसकी value कितनी होती है, a into n minus 1, तो हमारा answer कौन से हो जाता है, यहाँ पर a is the correct answer, ये हमारा minimum deviation का, तो क्या ही formula है, पतानी क्या बना दिया, next question देखते है, array is incident at an angle of incidence i, on one surface of a small angle prism, with an angle of prism a, and emerges normally from the opposite surface, if the refractive index of the material of the prism is mu, then the angle of incidence is nearly equal to, इसको कैसे solve करोगे, ये question बार बार रिपीट हो है, नीट में, वीडियो को pause करो, solve करो, solve करो, solve करो, हमारी पास deviation का formula होता है, i plus e minus a, हम से बूला है, कि emerges normally, light जो हमारा thin prism, से normally निकल रही है, यानि कि उसका angle of emergence, उसकी value है 0, यहाँ पर e की value 0 है, तो delta की value हाजाती है, i minus a, thin prism के लिए, हमें और एक चीज़ पता है, कि delta की जो value होती है, वो होती है, n minus 1 times a, अब इनी दोनों values को equate कर दो, n minus 1 times a, is equal to i minus a, यहाँ से हमारा पास value क्या जाती है, a, n a, minus a, is equal to i, minus a, a से a कट गया, और हमें पूछा गया था, the angle of incidence, i is equal to n times a, क्या इस case में उसकी value है, mu a, option number b, is the correct answer, चलें, next question पर देखते हैं, array of light is incident, at an angle of incidence i, on one face of a prism of angle a, जिसको हमें small angle मानना है, and emerges normally from the opposite face, if the refractive index of prism is mu, the angle of incidence is i, is nearly equal to, again, exactly same सवाल है, जो अभी हमने पिछला स्वाल किया था, यहाँ पर हमारा answer हो जाएगा, a, mu a के बराबर, इस तरी के questions बहुत जादा repeat हो रहे है, इन formula को ध्यान रखना, in prism का सबसे important formula क्या है, हमारा deviation की value होती है, n-1 times a, बहुत important formula, चलो, अगला सवाल देखते है, a thin prism having refractive angle of 10 degree, is made of glass of refractive index 1.42, चीक है, तो क्या यह 10 degrees को हमें thin prism मानना चाहिए, मान लेंगे, वैसे उतना thin तो है नहीं, this prism is combined with another thin prism, of glass of refractive index 1.7, this combination produces dispersion without deviation, the refracting angle of the second prism should be, ओ हो, यहाँ पर आ गया है dispersion without deviation, तो हो क्या रहा होगा, बेखो हमारे पास, actually हो रहा होगा, एक इस तरीके से हमारे पास prism है, दूसरा prism हम इस तरीके से, फुल्टा लगाएंगे, यहाँ से जब कोई भी ray आ रही होगी, पहला prism उसको इस तरफ थोड़ा सा, उसको disperse कर देगा, तो दूसरा जो prism है, उन्ही light rays को, वापिस से इस तरीके से connect कर देगा, और हमारे पास मिलता क्या है, dispersion without deviation, तो यहाँ पर dispersion उतर रहेगा, लेकिन final deviation की value, हम बोल सकते हैं कि 0 है, जिस direction में light आ रही थी, उस direction में light जा रही है, finally, deviation total की value 0 है, तो हमें actually dispersion का use नहीं करना, हमें बस यह देख लेना है, total deviation की value 0 आनी जाहे, हमें पता है, total deviation हो जाएगा, delta 1 प्लस delta 2, delta 1 की value कितनी है, 10 degree into 1.42 minus 1, और delta 2 की value कितनी हो जाती है, वो हो जाती है, वो angle हमें पता करना है, a into 1.7 minus 1, और इसकी value हमें कर देना है 0, क्योंकि total deviation की value 0 है, यहाँ से आप solve करोगे, तो इसकी value कितनी हो जाती है, 1.42 minus 1 यानी 0.42 into 10, divided by 0.7 is equal to minus का a, right, तो हमारे पास a की value आ जाती है, a is equal to, 42 upon 7 की value आ जाती है, 6, 6 degree, लेकिन minus, और यह minus का मतलब क्या है, कि हमारा एक prism अगर इस तरीके से था, तो दूसरे वाला उल्टा होगा, तब ही यह angle negative आ रहा, तो हमारे पास answer हो जाता है, उसका actually refracting angle 6 degree होगा, लेकिन वो prism को हम उल्टा लगाया होगा, इस तरीके से हम questions को solve करते हैं, हमारे पास total deviation हमने 0 कर दिया, dispersion का यहां पर कोई काम नहीं, next question देखते हैं जो कि repeat हुआ है, a thin prism of angle 15 degree, again it is not thin prism, बहुत साथा thin तो नहीं लग रहा है, made of glass of refractive index 1.5, is combined with another prism of glass of refractive index 1.75, the combination of prism produces dispersion without deviation, the angle of second prism should be, second prism cast answer कितना है, हमें delta 1 की value delta 2 कर देते हैं, मान लोग इस वार मैं पहले सही assume कर ले रहा हूं कि मैंने उल्टे direction में 2 prism को लगाया हुआ है, इस दिशा में कुछ deviate किया होगा, यह उतना ही दूसरी दिशा में deviate कर देगा, तो हमारे पास answer हो जाएगा, तो हम deviation के सिर्फ magnitude को equal कर लेते हैं, सिर्फ magnitude of deviation को हम equal कर रहे हैं, plus minus का यहां पर धियान नहीं रखेंगे, पिछले question के रहा है, यहां पर हो जाएगा, 1.5-1 into 15 is equal to, A into 1.75-1, तो इसकी value कित्ती आ जाएगी, 15 into 1 by 2 is equal to, A into 3 by 4, यहां सी आ जाएगा, 15 into 2 by 3 which is equal to 10 degree, option number B is the correct answer, और इसी के साथ हमने प्रेंसर related, सारे के सारे question सौल कर लिए, अब हम चलते हैं next topic पे, Telescope, Telescope का का काम होता है, हम दूर की चीज़ों को देखते हैं, पास मिला करके, बड़ा हम उन्हें देखना जाते हैं, तो हम दूर की चीज़ों को बड़ा करने के लिए, Telescope का यूज करते हैं, इसमें हमारे पास दो Lens होते हैं, पहले Lens को हम बोलेंगे, Objective Lens, यह वाला हो जाएगा हमारा, Eye Piece, अब Telescope में, क्योंकि हम दूर की चीज़ों को देखते हैं, यह हमारी जो पहली Image बनाएगा, Objective वो Focus Point पे ही बनाएगा, उसकी जो Focal Lens है, उतने Distance पे ही Image बनाने बादे हैं, अब यहाँ पर Image बनी हैं, यह तो छोटी बनी हैं, हम यहाँ पर इस तरीके से, इस डूसरे Eye Piece को, जो Eye के पास में होता है, उसका हम बोलता है Eye Piece, इस Lens को इस तरीके से Adjust करते हैं, कि यह जो Image बनी है, अब वो इसकी Focal Point पे रहे, उससे क्या होगा, जब Focal Point पर हमारी Image है, तो यहाँ से जब भी रहाएंगी, तो यह इसकी Infinite पे बड़ी सी Image बना देगा, इस तरीके से हम बड़ी Image देख पाते हैं, तो हमारे पास यह जो Total Length होती है, उसको हम Tube Length बोल सकते हैं, उसकी Value कित्ती हो जाएगी, F O plus F E, D हमारा F O plus F E हो जाता है, Magnification का भी Formula है, Magnification का Formula होता है, F O divided by F E, इसमें हमारी जो Image बनती है, यह जो Image बनती है, यह अच्छली Infinite पर बनती है, Infinite पर बनती है का मतलब क्या देखो, बनेगी तो वो दिखेगी, ऐसे नहीं कि बहुत बड़ी देखेगी, Infinite पर तो बहुत चीज़े होती हैं, लेकिन कुछ सा साइज में देखती हैं, लेकिन उसको देखने के लिए, हमें आखों पर स्ट्रेट नहीं डालना पड़ेगा, हमें फोकस नहीं पढ़ना पड़ेगा, हमारी नॉर्मल जट्जस्मेंट होता है आखों का, हम जब आखे खुली छोड़े तो अपने आप Infinity पर फोकस कर लेते, पास में देखने के लिए हमें आखों पर जोड़ डालना पड़ता है, तो अगर हमें रिलाक्स टाई से देखना है, तो हमारे पास ये वाला केस होने वाला इमेज इंफिनिटी पर बनेगी, लेकिन हम इसको थोड़ा और एड्जस्स कर सकते हैं, अगर मैं इस आईपी इसको थोड़ा इधर उधर मूव करूँगा, तो मैं इमेज को आँखों के पास बना सकता हूँ, इमेज आँखों के पास बनेगी, तो थोड़ा और बढ़ी हो जाएगी, हमारा मैगनिफिकेशन थोड़ा और बढ़ जाएगा, लेकिन उसमें हमें रिलैक्सेशन छोड़ना पड़ेगा, हमारी आखों में थोड़ा इस्ट्रेंड करना पड़ेगा, इमेज ऐगर मैं पास लेके आऊँ, तो मैं मिनेंमम कितना पास ला सकता हूँ, मिनेमम यो भी मिनिमम धिस्टेंस हम देख सकते हैं, वो distance क्या होता है उसको हम बुलते है capital D ठीक है और यह इसकी average value कितनी लेते हैं हम 25 cm लेते हैं जो closest distance of distinct vision होता है उसकी value उस case में हम image बना रहे होते हैं D पर जब भी use होगा formula हम calculation कर सकते हैं उसमें में magnification maximum मिलता है उस maximum magnification का formula हो जाता है देखो FO upon FE यहाँ था FO upon FE यहाँ था उसको multiply कर दो 1 plus FE divided by D से और हमारे पास maximum magnification आ जाएगा लेकिन अगर कोई आपसे बोले questions हम बोला जाए कि कि किसी भी telescope का magnification कुछ दे रखे value तो usually हम इसकी बात करते हैं unless specify कि maximum है हम हमेशा इस magnification की बात करें questions solve करना शुरू करते हैं an astronomical refracting telescope refracting यह है na will have large angular magnification and high angular resolution when it has an objective lens of हमारे telescopes में objective lens का focal length ज्यादा होती है और उसका diameter भी ज्यादा होता है diameter ज्यादा होने से क्या होगा जैसे इतना बड़ा diameter तो ज्यादा light को अंदर लेगा तो brighter image बने गया ठीक से चीज़े देख भी पाऊगे है हमारे पास answer होता है इसका d small diameter तो हमारे पास होना ही नीचे small diameter objective का होता है microscope में all right आगे चलते हैं an astronomical telescope has objective and eye piece of focal length 40 cm and 4 cm respectively to view an object 200 cm away from the objective the lenses must be separated by कितनी दूरी पर उनको separate किया जाए हम बहुत ही अच्छा यह सवाल है देखो हमारे पास पहली बात तो इसको करेंगे कैसे हमारे पास इस तरीके से एक objective lens है यहां पर एक eye piece है अब हमें image बनानी है image इस तरीके से बनेगी कि हमारे पास object ने बोली दिया है object का जो distance है वो दे दिया है कितना है 200 cm इस object की कहीं यहां पर image बन जाएगी इस तरफ मान लो ऐसे में image बनी है और यह वाली जो image बनेगी यह distance हम ना आप सकते है और यह हमारे पास lens के formula से यह वाला distance पता चल जाए और यह जो image बनती है वो eye piece के focal length पर होनी जाए तो हमें एक चीज तो पक्के से बता है कि यह वाली जो value है यह focal length of eye piece के बराबर आने जी जिसकी value है कितनी 4 cm अब बस हमें यह वाली चीज पता करनी है इसको हम क्या बोलेंगे this is v अब हम लगाते हैं lens का formula इस वाले objective lens के लिए for objective lens v is equal to formula uf upon u plus f u की value क्या है देखो light rays इस तरफ जा रही थी तो यह हमारा positive direction होता है तो यह पोल से नापेंगे हम यह u की value हो जाएगी minus 200 focal length कितनी हो जाएगी यह एक converging lens है इसकी focal length actually positive में है focal length की value हो जाएगी plus 40 नीचे में आ जाएगा u की value minus 200 plus 40 यहां से आप इसको solve करोगे तो कितना जाएगा minus 200 into 40 divided by minus का 160 minus से minus कट गया यह 0 से 0 कट गया और क्या हो जाएगा 4 कट जाएगा और यहां सा जाएगा 50 cm तो हमारी image बनिया है 50 cm से और उसके बाद हमें 4 cm और एड करना पड़ेगा क्योंकि जो image objective बनाता है वो IPS की focal length पर होनी चाहिए पर नॉर्मल एड्जस्मेंट तो टोटल लेंथ हमारी कित्ती हो जाएगी टोटल लेंथ इस इक्वल टू 50 प्लस 4 cm आंसर इस 54 cm बहुत ही अच्छा सवाल था conceptual सवाल था तरीके से हम telescope को आगे पीचे करके इस तरीके से देखते हैं अगर हमें infinite पर कोई object रखी है बताओ इसकी normal adjustment में tube length कितनी होने चाहिए जिस वक्त हमें कोई object infinite distance पर उसको देखना है तो infinite distance पर अगर होगी तो यह image जो बनेगी वो बनेगी focal length of objective पर जिसकी value कितनी दे रखी है हमें 40 cm 40 cm plus 4 cm हम करेंगे तो total 44 cm हमारा normal adjustment infinite पर रखी object को अगर हम देख रहे हो तो इसकी tube length होनी चाहिए 44 cm अभी हमें चाहिए 54 cm तो हम इस तरीके से adjust करते रहे हैं ओके आगे चलते हैं in an astronomical telescope in normal adjustment यानि की infinite की object रखी हुई है और उसको हम देख रहे हैं a straight black line of length L is drawn on inside part of objective lens कुछ तो creativity कर रहे हैं परें the eye piece forms a real image of this line the length of this image is small L the magnification of the telescope is बहुत अच्छा जवाले देखो पहली बात तो हमारे पास diagram बनाओ सबसे पहले diagram बनाना बहुत ज़्यादा जरूरी है यह हमारे पास एक eye piece है यह objective यह IP objective पर हमने एक straight black line बना दे है जिसकी length है L और यहां पर इस eye piece का focus कहां पर है यहां पर होगा यहां पर रही होगी इस तरीके से यह वाली लेंथ है L magnification of the telescope is तो eye piece के लिए हम पहले equation लिखेंग eye piece के लिए for eye piece v is equal to uf upon u plus f okay तो इसके लिए v by u m की value किती है magnification m is equal to v by u यह magnification of eye piece है magnification of eye piece m of eye is equal to v by u यहां पर से इस u को नीचे ले जाओगे तो यह वाली value कितनी आ जाती है f upon u plus f यह magnification of eye piece आ गया okay और magnification of eye piece क्या हमें पता है magnification of eye piece की value कितनी है देखो L हमारे पास object था और image बनी है small l तो हमारे पास magnification की value कितनी आ जाएगी image की length divided by object की length इसकी value also equality होगी L by capital L सब कोई चीज़ क्लियर है यह हमने formula से पता कर लिया कि magnification of eye piece की value हो जाती है f upon u plus f और magnification की value हमें question में दी होई है L by L होगी लेकिन यहां पर एक twist है यह हमारी negative में value होगी यहां पर minus भी लगेगा क्यों minus लग रहा है क्योंकि यह है हमारा convex lens इसने बनाई है real image तो जरूर वह inverted image बनी होगी right तो हमें यहां पर minus लगाना ही पड़ेगा क्योंकि formula में तो हम सारी चीज़े sign convention के साथ लगाते हैं okay अब हमारी पास values क्या आ गए है यह है हमारी f कौन सी थी यह focal length of eye piece था यह भी focal length of eye piece था u की value कितनी है u की value थी हमारी यह वाली length fo plus fe है u is equal to fo o plus fe लेकिन fo plus fe भी minus में आएगा right देखा हमारे पास focal length fo and fe are only numeric values इसमें हम sign का use नहीं कर रहे है इस lens के लिए focal length जब हमने यहां पर लिखी थी तो वह positive ही थी तो हमें plus minus नहीं करना पड़ा लेकिन image की बात करोगा यह जो u था यहां पर देखो यह object है object का distance जो u है वह actually negative side में क्योंकि image race तो इस तरफ जा रहे है हमारे u की value जाएगी minus fo plus fe यहां पर वह value रखो तो हमारे पास value हाजाएगी minus l by l is equal to fe upon u की जगे हम रखतेंगे minus fo minus fe plus f यहां से हमारे पास fe cut जाता है और हमाय पास आजाता है l by l is equal to fe upon fo हमसे बूचा है magnification of the telescope magnification of telescope का formula क्या होता है m is equal to fo upon fe उसकी value हाजाती है capital L divided by small l यहां से हमारा answer हो जाएगा capital L c is the correct answer यह सब जाएगे i क्यूं कर दिया है value L है L है L है क्रियाज आपको question समझ पाएगा थोड़ा सा घुमा फिरा हुआ सवाल है लेकिन थोड़ी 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 math लगए तो हो जाएगा ध्यान क्या देना था यहां पर प्लस FE हमारा यू था लेकिन नेगेटिव ठीक है नेगेटिव था और आगे चलते हैं The magnifying power of a telescope is 9 When it is adjusted for parallel rays The distance between the objective and the eye piece is 20 cm The focal length of lenses are बहुत ही simple सवाल है Directly formula based सवाल है Magnification का formula क्या होता है Focal length of objective vary by focal length of eye piece इसकी value हमें क्या दे रखिये 9 साथ में हमें जो tube length होती है tube length क्या होती है F O plus FE उसकी value दे रखिये है 20 cm इसमें रखो values F O, यहां से F O की value हो जाती है 9 times FE, तो यह हो जाएगा हमारे पास 10 times FE is equal to 20 cm FE की value हो जाती है 2 cm और FE की value 2 cm होगी तो FO की value हो जाती है 18 cm हमारे पास answer हो जाएगा C is the correct answer बहुत ही आसान सवाल था और ऐसे सवाल नीट में repeat होते हैं क्योंकि आसान question तो नीट में repeat होते ही है next question देखो 10 times FE is equal to 44 FE की value आ जाती है हमारी 4 cm याने की FO की value आ जाती है 40 cm dot the focal length of objective lens is 40 cm B is the correct answer के साथ telescope के भी हमने सारे के सारे question solve कर लिये है अब आ गया है समय अगले topic पर जाने का microscope हमारे पास दो तरीके microscope होता है simple microscope complex telescope telescope में हमारे पास simple telescope भी हो सकता था इतनी बड़ी focal length बनाओगे तो फिर हमारे पास magnification ही नहीं आगा कुछ इसा it is as good as आप कांच की slab के तुरू देख रहे हो तो कुछ magnification देखने वाला है नहीं इसलिए हमारे पास simple telescope होता है सिर्फ compound telescope होता है microscope में हमारे पास simple microscope हो सकता है किसी भी object को पास लाते जाओगे तो बड़ी तो होती जाती है लेकिन एक point के बाद मैं उसको देख नहीं पाता मैं उसे resolve नहीं कर पाता वह बड़ी जरूर हो जाएगी इतनी बड़ी हो गई देखो मुझे देखना चाहिए लेकिन वह blurred है तो एक minimum distance है जिसको हम बोलते है capital D उसके बाद मैं नहीं देख पाता हूं तो हमारे जो देखने की range है वो capital D से infinite तक होती है ऐसा month है कुछ लोगों को फिर vision defect होते हैं तो उनका वो D तक भी ने देख पाते हैं तो उनको infinite पर भी कुछ दिखाई नहीं है तो उनको कुछ अलगी देख रहा होता उसको फिर हम fix भी कर लेते हैं शश्मा लगा करके लेकिन अब simple microscope के लिए अगर हम magnification की बात करें तो अगर हम normal adjustment जब भी करेंगे देखो जब भी हमे normal adjustment करना होता तो image हमेशा infinity पर बनते हैं उस case में V infinite पर बना रहेंगे और उस case में हमारे पास magnification की value क्या जाती है capital D divided by small f focal है अगर हमें maximum magnification चाहिए तो हमें आखों पर थोड़ा जोड़ डालना पड़ेगा हम lens को आगे पीछे करेंगे maximum magnification के लिए जो image बनेगी वो बनेगी deeper हमेशा यही issue होता है देखो हमेशा maximum में image capital D पर बनती है telescope हो चाहे microscope और normal adjustment में image बनती है infinity पर ताकि हम relaxed राकों से देख पांग इस case में magnification का formula होता है d by f plus one थोड़ा सा magnification बस बढ़ जाता है ओके अब इसके बाद हम चलते हैं next topic पर compound microscope compound microscope में हमाँ पास दो lens होता है telescope की ही तरह यहाँ पर हमारे पास एक बड़ा lens और एक छोटा lens है लेकिन इस पार छोटा वाला lens objective है यह बड़ा वाला lens eye piece होता है ओके इसको adjust किस तरीके से किया जाता है देखो पहले हमारे पास जो eye piece है वो इस छोटी सी object से लेकर एक उसकी real और inverted image यहाँ पर बना देता है अब यह real और inverted image बनी है उस image को इस तरीके से adjust किया जाता है इस वाले lens को आप आगे पीचे इस तरीके से करोगे कि यह जो image बनी है हमारे eye piece की अगर focal length पर बनी है focal length पर है तो यहाँ पर से race फिर parallel हो जाएंगे और हमारी image बनेगी इतर infinity पर ठीक तो हमारे पास इस तरीके से हम image बनाते है लेकिन अगर हमें उसको थोड़ा से adjust करना है तो हम एक काम कर सकते हैं कि maximum magnification के लिए यह जो image बनती है तो हमारे पास अगे इन दो cases हो गए हमारे magnification या तो maximum magnification होगा जिस वक्त image बन रही होगी कहां पर बनेगी V is equal to deeper और यह है हमारा normal adjustment जिसमें image बनती है infinite पर हमारे पास जो magnification का formula होता है वह होता है total magnification is equal to MO into ME MO क्या है magnification by objective lens and ME क्या है magnification by eye piece और MO को आप लिख दोगे VO upon UO ठीक है यहाँ पर हमें कुछ UO पता होगा बता दिया जाएगा question में कि कितनी दूरी पर हमने object को रखा है तो हम UO पता कर सकते हैं उसकी focal length होगी तो हम VO पता कर सकते हैं इससे हमारे पास इसका magnification आ जाएगा और पिर हमारे पास यह वाला जो lens है आई-piece उसके लिए भी कुछ magnification होता है तो उस magnification की value देखो D upon FE या फिर D upon FE plus 1 यह magnification कहां से है देखो अभी हमने simple microscope में देखा था D upon F D upon F plus 1 दो तरीके के magnification होते थे एक था normal adjustment एक ता maximum magnification वाला यही दो चीज़ा आप यहाँ पर लगा देना D by FE यह D by FE plus 1 और हमारे पास इस तरीके से total magnification आजाता है M is equal to MO times ME और अगर हमसे बोला जाए कि हमारे पास एक microscope है जिसका magnification की value कुछ है तो वो इन दोनों में से कौन से वाला magnification होता है जब भी सिर्फ magnification बोला जाता है तो वो normal adjustment वाला होता है यानि कि हमें यह वाला magnification usually लेन है unless बोला जाए कि maximum magnification है तो हमेशे यह वाला लेंगे और इस formula आ जाता है देखो इसका formula क्या हो जाता है L into D upon FO FE ठीक इस तरीके से हमारे पास यहां पर L क्या होता अब यह बताओ what is this L यह tube length इसको बोल देते है पर actually tube length नहीं है tube length तो यानि इस length से लेकर कि इस length तक की tube length नही जाए दी लेकिनी जो L होता है वो होता है इस F O और F E के बीच में जो space बचती है वो ठीक जबी तो देखो यह हां पर हमारा जो magnification है वो हो जाएगा L divided by F O हमारे पास magnification पहले वाले के current यह हो जाता है L upon F O L यह वाली length होती है O F O यह वाली होते है सबको clear इस microscope से सिर्फ एक सवाल पुछा गया है The focal length of objective lens is increased then magnifying power of microscope will increase microscope and telescope both will increase तो formula देखते है पहली बात तो microscope के लिए magnification of microscope is equal to L T upon F O F E और magnification of telescope उसका formula क्या होता है F O upon F E हम से क्या बोला जा रहा है कि the focal length of objective lens is increased तो magnifying power अब देखो objective lens की अगर focal length increase करेंगे तो telescope की power increase कर रहे है लेकिन microscope की decrease करेंगी तो microscope की decrease microscope will decrease but telescope will increase तो option number D is the correct answer तो एक ही सवाल है अभी तक नीट में और topic खतम होगा हमारा हम चलते हैं next topic जब हाँ जब बार बीदू कारको रेन वो रेम कैसे बनता है माँवठ्स का दो तरीके बनते एकुट होता हमारा primary रिण जब हवा में बारीव बास्टियर्डविस्गी छोटी च्योटी ब्रॉपलेट्स suspended रह जाती है सब्सूंडड करको मालरे हा cabinet आजती है बेंड कौन सी हुई है ब्लू वाली और सबसे थोड़ा कम बेंड हुई है रेड वाली इस तरीके से हमारी रेज आती है मीन एंगल की बात कर scripture तो वह 42 डिग्री पर आएगा अब देखो यहां पर ध्यान देना यहां पर हमारा रेड वाला लीचे है अना बुलू वाला उपर की तरफ है जेकिन जब हम रेज़ वाला नीचे की तरफ है रेड वाला उपर की तरफ है तो उलटा हो गया कुछ गड़बड हो गया, ऐसा कैसे हो गया, इसको आप ऐसे समझे कि अगर मैं यहाँ पर खड़े होके देख रहा हूँ, बहुत इंट्रेस्टिंग चीज़ आगी है, अगर मैं यहाँ पर खड़े होके देख रहा हूँ, तो यहाँ पर कोई ड्रॉपलेट होगी, जिसकी देखेगा तो इसको तो red उपर दिखाई दे रहा है blue नीचे दिखाई दे रहा है फिक है यहां पर हमेशा ऐसा होगा red नीचे आता है लेकिन दिखाई उपर देता है इस चीज में confused मत होना all right secondary जो हमारा rainbow बना है उसमें दो बार total internal reflection होता है primary में सिर्फ एक बार total internal reflection होता है और secondary में आप देखोगे blue वाली नीचे है इसका मतलब जब देखोगे तो blue वाली उपर दिखाई देगी अंदर यहां पर red वाली दिखाई देगी तो इन चीजों को याद क्या से रखे बड़ी confusing से चीजों के इसको याद रखने का एक ही टरीका है हमारे प पता है कि primary छोटा होता है सेकंडी बड़ा होता है तो यह 42 डिग्री है यह 51 डिग्री है अब कलर कॉन सा कहां पर है तो हमेशा आप चाहिए इदर से जाओ चाहिए आप इदर से आओ आपको पहले विभ्योर ही मिलेगा तो आगर इदर से आते हो तो हमें यहां पर वी इस तरीके से, हमारी colors मिल जाते हैं, इसको आप इस तरीके से याद रख सकते हो, और यहाँ पर एक चिडिया है, पता नहीं क्यों है, question solve करते हैं, rainbow से related, rainbow is formed due to a combination of dispersion and total internal reflection, actually यह हमारा answer है, refraction and absorption, नहीं, dispersion and focusing, हरे, focusing कहा हो रही है, हवा हमें, refraction and scattering, नहीं, यह भी नहीं है, next question, pick the wrong answer in the context with rainbow, when the light ray undergo two internal reflections in a water drop, a secondary rainbow is formed, this is true, the order of colors is reversed in the secondary rainbow, यह भी हमने देखा था, उसमें color reverse हो जाते हैं, an observer can see a rainbow when his front is toward the sun, यह नहीं होता है, हमारे पास क्या होता है, light ray इधर से आती है, यहाँ पर boon में कुछ दा है, फिर इधर आता है, हमें देखता उधर है, यानि कि sun हमारे पीछे की तरफ है, तो यह false हो जाता है, और इसलिए यह हमारा answer हो जाएगा, rainbow is a combined effect of dispersion, reflection and reflection of sunlight, तो हाँ, total internal reflection है, यहाँ पर आचली सिर्फ reflection नहीं है, यह भी हमारी चीज हो जाती है, answer C आ जाता है, आ जाते हैं हमारे last topic पर vision defects, हमारे पास चाहत रही है कि vision defects होते हैं, लेकि उसमें से दो हमें prominently याद करने, क्योंकि बाकी दो का हम कुछ कर भी नहीं सकते हैं, उसके जादा numerical होते हैं, myopia या फिर short sightedness, तो short sightedness में मतलब हमें छोटी distance की चीज़ें दिखाई देती हैं, दूर की चीज़ें नहीं दिखाई देती हैं, ठीक है, यहाँ पर बहुत confusion होता है लोगों, और hypermetropia होता है, long sightedness, यानि कि उसमें हमें दूर की चीज़ें दिखाई देती हैं, past की थोड़ा पहले ही focus हो जाती है, इस तरीके से, और past की चीज़ें दिखाई कैसे देती हैं, देखो past की चीज़ें तो फिर यहाँ तक तो focus वो हम करवा ही सकते हैं, right, तो यह हमारे पास defect होता है, अब इस defect को अगर हमें सही करना है, तो क्या करना पड़ेगा, देखो infinite से raise आ ही थी, वो थोड़ा पहले ही converge हो जा रही है focus पे, तो हमें बनाने है image retina पे, इनको थोड़ा दूर हमें image बनाने है, तो हम यहाँ पर एक इस तरीके से, कौन सा lens लगाएंगे, converging या diverging, हम लगाएंगे diverging lens, ताकि raise थोड़ा बाहर जाने लगे, और यहाँ पर हमारे पास ज लगाया जाएगा, तो जिनके चश्मे की power negative होती है, उनको myopia हो जाता है, अनिकी, correct, hypermetropia, इसमें क्या होता है, हमारे पास long sightedness, तो इसका हमें दूर की चीज़े दिखाई दे पाती है, तो मान लो, पास की चीज़े नहीं दिखाई दे रही, पास की चीज़ों में क्यों न पर image बन जाती है, लेकिन pass की ही object है, तो image थोड़ा जादा पीछे बन जाती है, हमारी उसकी power थोड़ी कम पढ़ जा रही है, converging power कम पढ़ रही है, तो कैसे इसको सही करें, थोड़ा converging power add कर देते हैं, वहाँ पर एक हम converging lens रखतेंगे, convex lens होता है, converging lens हमारे पास, normal conditions में, य मान लोगी हमारे पास myopia और hypermetropia है, हमारी आंकों से ना दूर का दिखता है, ना पास का दिखता है, बीच में कहीं का शायद दिखा तो देखा नहीं, तो कुछ भी दिखना सब बंद हो गया, उसको हम बोलते है, press byopia, यानि हमें दोनों defects हैं, तो उस case में हम अलग-अलग च effect होता है, जिस वक्त हमारे पास आखों में जो lens है, वो symmetric नहीं रहता, symmetric नहीं रहता, मतलब अगर इस axis पर कोई चीज है, तो इसकी length हमें कुछ और दिखाई देती है, दूसरे axis पर length कुछ और दिखाई देती है, तो थोड़ा चप्टा हो जाता है, एक तरीक से, आप ऐसा ब fix करने के लिए हम cylindrical lenses का use करते हैं, और इस पर based कोई भी calculation कहीं भी नहीं होते है, तो हमने सारे के सारे vision defects के बारे में पढ़ लिया, अब चलते है questions पर, the hypermetropia is a, क्या है hypermetropia, it is long side defect, hypermetropia होता है long sightedness, तो हमारे पास ये long sightedness है, तो हम लॉंग तो देख सकते है, तो हमारे प effect होगा न, right, हमें पास का नहीं दिखता है, तो इसका answer होना चाहिए, a, hypermetropia is a short side defect, इसका answer a होना चाहिए, पता नहीं क्यों अजीब से, कुछ लोग इसका भी भी अमार किया हो है, long sightedness है, effect short side का, next, और last question, the reddish appearance of the sun at sunrise and sunset is due to, इसका answer होता है, scattering of light के कारण हमें ऐसा होता है, light जो आती है, वो आतो से ही color कि जाती है, sun को पता भी नहीं है, अल्थ पे सुबह हो रही है कि शाम हो रही है, कि sun तो से ही light भेज रहा था, पर हमें अलग-अलग समय पहलग-अलग color दिखाई देता है, वो इसलिए क्योंकि scattering of light हो जाती है, और इसका answer या जाता है, अब इन में से देखो, ये तो हो नहीं सकता, polarization पी नहीं हो सकता, color of sky, sky का color भी actually scattering के कारण ही हमें दिखाई देता है, blue, ऐसा नहीं है कि sky का अलग से color है, किसी ने नीला रंग उसमें भर क्या आया था, सारी के सारी चीज़े हमें scattering के कारण दिखाई देत जब भी मेरी live class होगे, आप आप आर के साथ में जाइन कर सकते हो, और यूस करो मेरा code Vikrant to unlock your free plan on the Unacademy learning app, तो आज आप पढ़ेंगे live, use my code Vikrant on the learning app, this is NK, मिर विक्रान के रा, बाइ-बाइ